दोस्तों, ये वीडियो आखिरी तक देखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि बहुत सारे नियम बताए गए हैं। बीच में ही छोड़ दिया या फिर थोड़ा सा ही देखा तो आपको कुछ भी समझ नहीं आएगा। कृपया इस बात का ध्यान रखें। दुनिया में बहुत से ऐसे लोग हैं जो कहते हैं कि मांस नहीं खाना चाहिए, पाप होता है। तो उन्हीं में से कुछ लोग वो भी हैं जो कहते हैं कि मांस खाना चाहिए, उसमें कोई पाप नहीं है। तो आज बुद्ध के जीवन की इस घटना से आपको ये ज्ञात होगा कि बुद्ध इस पर क्या कहते हैं। बहुत समय पहले जब बुद्ध बुद्ध नहीं थे, सिद्धार्थ गौतम थे, ये उस समय की बात है। तब उस समय पाँच सौ लोग ऋषि बन गए थे और वो लोग हिमालय में जाकर रहने लगे, ध्यान साधना करने लगे, तपस्या करने लगे। वो बहुत साल तक वहाँ रहते हैं। हमेशा जंगल में रहने के कारण, हिमालय पर्वत पर रहने के कारण बहुत दिन तक उन लोगों को दिक्कत आने लगी, क्योंकि उन्हें वहाँ फल, फूल, पत्ते, आलू यही सब खाने को मिलता था। नमक, खटाई, इन सब से वो पूरी तरह वंचित थे, क्योंकि किसी भी जंगल में उन्हें ये सब नहीं मिलता था। अब इस वजह से उन्हें समस्या होने लगी। वो नमक ना मिलने के कारण बीमार रहने लगे। तब वो पाँच सौ ऋषि आपस में ये तय करते हैं कि वो किसी गांव में जाकर रहेंगे और वहीं का स्वस्थ भोजन करेंगे, और जब वो पूरी तरह ठीक हो जाएंगे तब वापस हिमालय पर्वत पर आ जाएंगे। तब वो सभी ऋषि गांव में आते हैं। जब गांव के लोग पाँच सौ ऋषियों को देखते हैं तो उन्हें देख बहुत खुश हो जाते हैं कि उनके गांव में ऋषि मुनि पधारे हैं। वो लोग उनकी खूब सेवा सत्कार करते हैं। लेकिन उन सभी ऋषियों का एक दृष्टिकोण था कि उन्हें कभी भी मांस मच्छी नहीं खाना है, क्योंकि जो लोग ये सब खाते हैं वो पापी हैं और पूरी तरह से अशुद्ध होते हैं, इसलिए वो भी मांस मच्छी नहीं खाते थे। वो ऋषि उन गांव के लोगों को भी यही उपदेश दिया करते थे कि मांस मच्छी नहीं खाना चाहिए, ये पाप होता है। अब वो ऋषि कुछ समय बाद जब स्वस्थ हो जाते हैं तो वापस जंगल चले जाते हैं। अब वो ऋषि क्या करते हैं कि साल भर जंगल में रहते हैं और साल में एक बार कुछ दिन के लिए गांव की तरफ आते और अच्छे से भोजन कर स्वस्थ ठीक ठाक होकर वापस चले जाते। वो जब गांव में आते, वहाँ के लोग उनकी खूब सेवा करते, आदर सत्कार करते, उन्हें मानते, उनकी पूजा करते, क्योंकि ऋषि उनके घर आए हैं। ऋषि भी जब तक वहाँ रहते उन्हें उपदेश दिया करते थे। एक बार सिद्धार्थ गौतम बुद्ध जब महात्मा बुद्ध बन जाते हैं, तब एक बार बुद्ध उस गांव में आते हैं और कुछ दिन वो वहाँ पे रहकर उस गांव के लोगों को धर्म का उपदेश देते हैं, सत्य से अवगत कराते हैं। गांव के लोगों ने जब बुद्ध की बातें सुनी तो बहुत हैरान हुए और धीरे धीरे करके बुद्ध की बातों पर यकीन करने लगे। वो सभी एकदम बदल जाते हैं, एकदम शांत हो जाते हैं। वो लोग धर्म का आचरण करने लगे थे।
कुछ दिन बाद बुद्ध जब वापस चले जाते हैं तब वो ऋषि लोग वहाँ पे आते हैं, लेकिन इस बार वो ये देखकर हैरान हो जाते हैं कि ये लोग इस बार बदले बदले से हैं, पहले की तरह सेवा सत्कार भी नहीं कर रहे। उन्होंने उनमें इस बदलाव का कारण पूछा। तब उस गांव के लोग कहते हैं कि यहाँ महात्मा बुद्ध पधारे थे, उनके धर्म पर उपदेश सत्य प्रवचन ने सबको बदल दिया और तभी आपको ये बदलाव दिख रहा है। तब वो ऋषि बुद्ध का नाम सुनकर बहुत हैरान हो जाते हैं, क्योंकि उन ऋषि ने आज तक ये सुना था कि बुद्ध का उत्पन्न होना बहुत मुश्किल है। जब ये पता चलता है कि बुद्ध इस गांव में आए थे तब वो और हैरान हो जाते हैं। तब वो बड़ी ही हैरानी से गांव के लोगों से पूछते हैं कि क्या बुद्ध यहाँ आए थे और क्या वो मांस खाते हैं? उन ऋषि का दृष्टिकोण अभी यही होता है कि मांस खाना पाप है। तब गांव के लोग उनसे कहते हैं कि नहीं, बुद्ध ने ऐसा कुछ नहीं कहा और ना ही उन्होंने कोई मांस मच्छी खाने से मना किया है। ये सुनते ही ऋषि कहते हैं, क्या वो ऐसा मानते हैं? इसका मतलब है कि वो बुद्ध नहीं है, कोई और है। लेकिन फिर भी हमें मिलना चाहिए। यदि बुद्ध हुए तो उनसे मिलकर हम सब का कल्याण होगा और यदि बुद्ध नहीं हुए तो कोई नहीं। तब वो पाँच सौ ऋषि ये तय करते हैं बुद्ध से मिलने के लिए चला जाएगा। बुद्ध के पास जब वो पहुंच जाते हैं, वो उनसे मिलते ही सबसे पहले पूछते हैं कि क्या आप आमगंध यानी मांस खाते हैं? बुद्ध कहते हैं कि जी, हम भोजन करते हैं, मांस खाते हैं। ऋषि ये सुनते ही कहने लगते हैं, लेकिन ये तो पाप है, इसे खाने से आपका शरीर अशुद्ध होता है, इसे खाने से जीवन में अशांति फैलती है। तब बुद्ध उनसे कहते हैं कि ऐसा नहीं है, आप ही बताएं, आम गंध यानी गमकना किसे कहते हैं? तब ऋषि कहते हैं कि जो मांस मच्छी खाते हैं वो गमकते हैं, उनमें से गंध की महक आती है। तब बुद्ध कहते हैं कि वही भोजन करने से कोई अशुद्ध नहीं होता। बुद्ध उन ऋषि से कहते हैं कि जो लोग प्राणी हत्या करते हैं, जो दूसरों को दुख तकलीफ देते हैं, जो लोग दूसरों की हत्या करते हैं, उनके हाथ पैर काटते हैं, जो दूसरों को ठगते हैं, उन्हें तकलीफ देते हैं, दूसरों से क्रोध करते हैं, ईर्ष्या करते हैं, जो लोग किसी और की पत्नी के पास जाते हैं, ऐसे विचार सोचते हैं, उन लोगों का जीवन ही असली गमक है। बुद्ध उन ऋषिवर से आगे कहते हैं कि जो पुण्य पाप पर विश्वास नहीं करते, जो अकुशल रहते हैं, पाप करते हैं, वही लोग असली गमक हैं, यानी अशुद्ध हैं। यहाँ गमक का अर्थ है अपरी अशुद्ध। ऐसे लोग भविष्य में दुखी रहते हैं, उनका कल्याण नहीं होता। बुद्ध फिर आगे कहते हैं कि यही नहीं मुनिवर, जो लोग क्रोध करते हैं, ईर्ष्या करते हैं, कपटी होते हैं, अंधविश्वासी, अहंकारी होते हैं, उनका जीवन पूरी तरह से अशुद्ध होता है। महात्मा बुद्ध उनसे और कहते हैं कि आम गंध यानी मांस मच्छी खाने से पाप नहीं होता। हम अशुद्ध गमक नहीं होते, बल्कि असली पाप तो तब है जब कोई व्यक्ति अपनी पत्नी को छोड़ दूसरी स्त्री के पास जाता है। जो लोग चोरी करते हैं, धोखा देते हैं, चुगली करते हैं, एक दूसरे से ईर्ष्या करते हैं, किसी के लिए अच्छा नहीं सोचते, ये सब करने से हम अशुद्ध होते हैं, ना कि मांस मच्छी खाने से। ये ही सब जीवन का असली गमक है, अशुद्धि है। बुद्ध की ये बात सुनकर वो सभी ऋषि ये महसूस करते हैं कि ये कोई साधारण मनुष्य नहीं है। वो बुद्ध की बात सुन एक अलग ही अनुभव महसूस करते हैं। वो समझ जाते हैं कि वो हम जैसे सामान्य नहीं हैं। वो किसी भी व्यक्ति के मन को देखकर बुद्ध उसके अच्छे बुरे, क्या सही है क्या गलत है, सब वो आसानी से बता सकते हैं। वो उनके कर्म को पहचान जाते हैं और ये बुद्ध ही कर सकते हैं। भगवान बुद्ध सब जानते हैं। बुद्ध से सभी ऋषि बहुत प्रभावित हो जाते हैं और सभी ऋषि बुद्ध के भिक्षु संघ में सम्मिलित हो जाते हैं। महात्मा बुद्ध मांस मच्छी खाने के विरोध में नहीं थे। महात्मा बुद्ध एक व्यक्ति से कहते हैं कि जीवक, हम तीन प्रकार का मांस खाने के लिए मना करते हैं। पहला, दिक्तम सूत्र। ये वो मांस होता है जो आपके लिए लाया गया हो, अर्थात यदि केवल आपके लिए किसी प्राणी को मारा गया हो और आप ये जानते हैं कि वो मांस आपके लिए मारा गया हो तो वो मांस मच्छी नहीं खाना चाहिए। दूसरा, अश्रुतम यानी सुनने को मिलता। यदि आपको ये सुनने को मिलता है कि ये मांस आपके लिए काटा गया तो वो मांस आपको नहीं खाना चाहिए। उदाहरण के लिए, यदि आप किसी के घर जाते हैं और वो आपके लिए भोजन में मांस कटवा कर लाता है और बनाकर आपको खाने के लिए देता है, और जब आपको ये पता चलता है कि ये मांस आपके लिए काटा गया है तो वो मांस आपको नहीं खाना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर आपके लिए किसी जीव की हत्या की गई है जिसे आप खा रहे हैं जानते हुए भी। तीसरा, अपारिष्ख्यतन, अर्थात यदि आपको ज़रा सा भी शक होता है कि ये मांस आपके लिए है तो वो भी आपको नहीं खाना चाहिए। यानी बुद्ध ये तीन प्रकार के मांस को खाने के लिए मना करते हैं। तब वो व्यक्ति पूछता है कि फिर किस तरह का मांस हम खा सकते हैं? तब बुद्ध कहते हैं तीन प्रकार का मांस हम खा सकते हैं। पहला, यदि आपने नहीं देखा हो कि वो मांस आपके लिए है। दूसरा, जिस मांस के बारे में ना आपने सुना तीसरा, ना उस मांस पर आपको शक हुआ कि ये आपके लिए मारा गया है, उस मांस को आप खा सकते हैं। बुद्ध कहते हैं यदि कोई व्यक्ति बुद्ध संघ को या आर्य समाज को भोजन दान में देने के लिए किसी प्राणी को मारता है तो वो पांच तरह के पाप करता है। पहला, यदि वो व्यक्ति दान देने के लिए किसी अन्य से बोलता है कि जाओ मुर्गा या मछली लेकर आओ, तो उसके बोलने से भी उसे बहुत बड़ा पाप लगता है। चाहे वो किसी को दान देने के लिए या किसी अन्य को या घर के सदस्य को खाना खिलाने के लिए ये बोलता है, तब भी उसे पाप लगता है। दूसरा, बुद्ध कहते हैं कि दूसरा बड़ा पाप ये होता है कि जब वो व्यक्ति जीव को मारने के लिए बोलता है और तब कोई उस जीव को, चाहे मुर्गा हो, मछली हो, बकरा हो, कोई भी, तब उसे ज़बरदस्ती पकड़कर खींच कर लाते हैं और वो जीव चिल्लाता है, तो ये भी बहुत बड़ा पाप होता है जिसका अभागी वो व्यक्ति बनता है। तीसरा, तीसरे पाप में जब वो व्यक्ति किसी जीव को मंगवा कर उसे कटवाने के लिए भेजता है और कहता है कि जाओ इसे काट दो, तब वो बहुत बड़ा पापी बनता है। चौथा, चौथे पाप में जब वो ये बोलता है कि उसे मार दे और तब उस जीव की गर्दन काटी जाती है, तब भी ये बहुत बड़ा पाप होता है। पांचवा, पांचवें पाप में इस तरह से तैयार किए गए भोजन में जब किसी जीव को मारकर और उसे बनाकर खाने के लिए दिया जाता है किसी भिक्षु संघ को, तो ये सबसे बड़ा पाप होता है, क्योंकि उन्हें ऐसा मांस खाना मना होता है और जो उन्हें खिलाता है वो भी पाप का अभागी बनता है। यानी कि जब जानवर को लाने के लिए बोला जाता है तब उसे पाप मिलता है, फिर जब उसे ज़बरदस्ती पकड़कर खींच कर लाया जाता है तब पाप लगता है, फिर जब उसे काटने के लिए भेजा जाता है तब पाप लगता है, फिर जब वो उस चिल्लाते हुए जीव को मारा जाता है तब पाप लगता है, और सबसे आखिर में जब भगवान बुद्ध को या भिक्षु को, संघ को ये मांस खाने के लिए दान दिया जाता है तब पाप लगता है, क्योंकि ऐसा भोजन इस तरह से तैयार करके दान में भिक्षु संघ का अपमान होता है, जो कि पाप का अभागी माना जाता है, क्योंकि प्राणी हत्या मना है। बुद्ध कहते हैं जब कोई व्यक्ति बाजार में जाकर जीव खरीदता है तब भी वो पाप का अभागी बनता है, क्योंकि जब कोई दुकानदार जिंदा जीव मुर्गा या मछली बाजार से लेकर जाता है और फिर वो स्वयं उसे काट कर बेचता है तब भी वो पाप का भागी बनता है। और यही नहीं, जो व्यक्ति बाजार में जाकर जीव हत्या करवाता है कि ये उसे मीट खरीदना है और वो उसे काट कर घर जाकर बनाता है और खाता है, तो बेचने वाले के साथ खाने वाला भी पाप का भागी बनता है, क्योंकि उसके कहने पर उस जीव की हत्या होती है। यदि वो नहीं खरीदता तो वो काटा नहीं जाता। इसलिए भगवान बुद्ध साफ ये कहते हैं किसी भी प्राणी की हत्या करके इस तरह का मांस नहीं खाना चाहिए। बुद्ध मांस मछली खाने के लिए मना नहीं करते, उन्होंने तीन तरह का मांस खाने के लिए मना किया है और तीन तरह से ही खाने के लिए कहा है। तो जो बुद्ध ने कहा है वही मांस खाना चाहिए, यानी कि जिंदा जीव कटवाकर मत खाओ, बल्कि मरा हुआ मांस खाओ, उसे खाने में कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन किसी जीवित जीव को मार कर खाओगे तो आप पाप के भागी बनोगे। इसलिए मांस खाने से पहले ये पता कर लें कि वो मांस किस प्रकार से बना है। यदि मरे हुए जीव का बना है तो ठीक है, और यदि आपके लिए काट कर बनाया जाता है तो मत खाओ। इसी तरह एक बार देवदत्त बुद्ध के पास जाते हैं और उनसे पांच नियम बनाने के लिए कहते हैं। वो ये नियम जानबूझकर बनाने के लिए बुद्ध को कहते हैं, क्योंकि वो जानते थे कि बुद्ध इस नियम को नहीं मानेंगे, जिससे संघ भेद होगा और वो अपना अलग संघ बनाएंगे, सबको साथ ले जाकर, ताकि वो भी बुद्ध जैसे बन सकें। यदि कोई सामान्य लोग इस नियम को सुने तो उन्हें शायद ये उचित लगे, लेकिन बुद्ध को ये नियम नहीं पसंद आते। देवदत्त पहला नियम कहते हैं कि सभी भिक्षुओं को जंगल में रहना होगा, गांव में नहीं। भिक्षुओं को जीवन भर पेड़ के नीचे ही सोना है, कुटिया में नहीं। पाँच सौ चीवा ही प्रयोग करना होगा, ऐसा चीवा जो फेंका हुआ हो, वो चीवा इस्तेमाल नहीं करना है जो किसी उपासक ने लाकर दिया हो। भिक्षुओं को केवल पिंड पात्र भोजन करना होगा, किसी के घर आमंत्रण पर जाकर भोजन नहीं करना चाहिए, किसी का भी आमंत्रण स्वीकार नहीं करना चाहिए। और आखिरी नियम ये है कि किसी भी भिक्षु को जीवन भर मांस मछली नहीं खाना है। तब बुद्ध बड़े ही प्रेम से देवदत्त से कहते हैं कि ये सब छोड़ो देवदत्त, यदि किसी भिक्षु को पेड़ के नीचे रहना है तो वहाँ रहे, यदि किसी को कुटिया में रहना है तो वहाँ रहे, गांव में रहना है तो वहाँ रहे, जिसे पिंड पात्र में भोजन करना है तो वैसे करे, यदि किसी को आमंत्रण स्वीकार करना है तो करे, जिसको जैसे जीवन व्यतीत करना है वैसे करे। तब आगे बुद्ध मांस मच्छी पर कहते हैं कि छोड़ो देवदत्त, मैं तीन प्रकार का ये पारिशुद्ध बता चुका हूँ। यदि ये तीन प्रकार से पारिशुद्ध है तो मांस मछली खाना चाहिए, और यदि इन तीन प्रकार से अपारिशुद्ध है तो मांस मछली नहीं खाना चाहिए। अब आपको बता दें कि बुद्ध ने जो दस प्रकार के मांस भिक्षुओं को खाने के लिए मना किए थे, वो मांस है मनुष्य का मांस। मनुष्य मांस खाने के लिए मना किया है क्योंकि एक बार एक स्त्री ने एक भिक्षु को दान करने के लिए मांस खोज रही थी। क्योंकि एक बार एक स्त्री एक भिक्षु को दान करने के लिए मांस खोज रही थी, लेकिन उसे कहीं मांस नहीं मिला। तब उसने अपनी श्रद्धा से उस भिक्षु को अपना ही मांस काट कर दे दिया ताकि वो भिक्षु पूजा कर सके। जब वो दान देने के लिए बाहर आई तब उस स्त्री के शरीर से रक्त बह रहा था। तब ये बात बुद्ध को पता चली कि एक स्त्री ने अपनी श्रद्धा में ये सब किया है। तब उन्होंने मनुष्य के मांस खाने पर प्रतिबंध लगा दिया।
अगला है हाथी का मांस। हाथी का मांस खाने के लिए बुद्ध मना करते हैं। घोड़े का मांस मना है, कुत्ते का मांस मना है। इसी तरह शेर, बाघ, चीता, सांप, भालू इत्यादि इस तरह के मांस खाने के लिए बुद्ध मना करते हैं। लेकिन आप बकरा, मुर्गा, मछली का मांस खा सकते हैं। लेकिन बुद्ध ने इसे भी तीन तरह से ही बताया है कि मांस खाना चाहिए या नहीं। बस उसका ध्यान रखें, वरना आप पाप के भागी बन जाएंगे। तो बुद्ध द्वारा बताए गए इस सत्य मार्ग पर हमें चलना चाहिए, क्योंकि ये उनके द्वारा बताया गया है। बुद्ध कहते हैं कभी किसी का बुरा मत सोचो, क्योंकि इस सब से हमें पाप मिलता है। मांस मछली के खाने से नहीं। आपके कर्म अच्छे होने चाहिए। आप जैसे कर्म करते हैं वैसे ही आपको पाप और पुण्य मिलता है। कोई भी हो, वो यदि अच्छे कर्म करेगा तो उसका जीवन अच्छा होगा और बुरे कर्म करेगा तो बुरा होगा। ये आप पर निर्भर करता है कि आप अपने कर्म कैसे रखते हैं। ऊंच नीच से या मांस मछली खाने का पाप पुण्य से कोई संबंध नहीं है। सब आपके कर्म पर निर्भर है। बस अपने कर्म ठीक रखें और सत्य की राह पर चलें। आशा करते हैं आपको ये बातें समझ आई होंगी। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद। दोस्तों, ये वीडियो आखिरी तक देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारे नियम बताए गए हैं। बीच में ही छोड़ दिया या फिर थोड़ा सा ही देखा तो आपको कुछ भी समझ नहीं आएगा। कृपया इस बात का ध्यान रखें। बुद्ध के हजारों शिष्य थे। जब उनका कोई शिष्य बुद्धत्व को प्राप्त हो जाता, वो उसे किसी एक दिशा में भेजकर वहां के लोगों को जागरूक करने व ज्ञान देने के लिए जाने की आज्ञा देते। बुद्ध का एक शिष्य बुद्ध के सानिध्य में छह वर्षों से था। वो एक दिन महात्मा बुद्ध के पास आया और बुद्ध से कहा, हे बुद्ध, मुझे आपके पास छह साल हो गए। मेरे बाद कितने शिष्य आए, उन्हें आपने इस बीच किसी एक दिशा में ज्ञान देने के लिए भेजा, लेकिन मुझे अभी तक नहीं भेजा। क्या मुझे अभी तक बुद्धत्व प्राप्त नहीं हुआ? बुद्ध मुस्कुराए और बोले, ये तो तुम्हें खुद समझना होगा कि तुम्हें बुद्धत्व प्राप्त हुआ है या नहीं। शिष्य बोला, हे बुद्ध, आपने मुझे इन छह सालों में जो भी उपदेश दिया मुझे वो सब याद है। आपकी बताई एक एक बात मुझे याद है। आप मुझसे कुछ भी पूछ सकते हैं, मैं आपको हर उत्तर देने के लिए सक्षम हूँ। आप मुझे एक मौका तो दें ताकि मैं किसी भी दिशा में जाकर लोगों को आपके ज्ञान के बारे में भी बता सकूं।
बुद्ध ने कहा, ज्ञान की बातों को याद रखने से कुछ नहीं होता जब तक आप उसे अपने आचरण में ना लाओ। जब तक आप किसी भी चीज़ को अपने आचरण में नहीं लाओगे तब तक आप दूसरों को नहीं कह सकते कि वो उसे अपने आचरण में लेकर आए। शिष्य ने कहा, जो भी हो, कृपया आप मुझे एक मौका दें, आप मुझ पर भरोसा रखें। मैं सभी को अपने ज्ञान से प्रभावित कर सकता हूँ। मैं लोगों को ऐसी बातें बता सकता हूँ जिससे उनके जीवन में शांति आएगी और वो शांतिपूर्ण अपना जीवन जी सकेंगे। बुद्ध ने कहा, अभी तुम तैयार नहीं हो। जब तुम तैयार हो जाओगे मैं तुम्हें खुद सही मार्ग पर जाने के लिए कहूँगा। शिष्य ने कहा, क्यों बुद्ध, आपने मुझे इन छह वर्षों में इतना भी ज्ञान नहीं दिया जिससे मैं लोगों को प्रभावित कर सकूं? बुद्ध ने कहा, ठीक है, तुम पूर्व दिशा की तरफ जाओ, वहां तुम्हें एक गांव मिलेगा, उससे तुम भिक्षा मांग कर लाओ और वहां के लोगों की अपने ज्ञान से मदद करना। कल सुबह तुम वहां अकेले जाना और शाम को आकर मुझे बताना तुमने कैसे वहां के लोगों की मदद की। वो शिष्य ये सब सुनकर बेहद खुश हो गया और बुद्ध का आशीर्वाद लेकर चला गया। वो रात भर ज्ञान समेटता रहा। वो मन ही मन सोच रहा था कि मैं कल ऐसी ज्ञान की छाप छोड़ूंगा कि वहां के लोगों के साथ बुद्ध भी मुझसे प्रभावित हो जाएंगे। सुबह उठकर वो महात्मा बुद्ध को प्रणाम करने गया। उन्हें प्रणाम कर वो पूर्व की तरफ निकल गया। शाम को जब वो वापस आया तो बुद्ध ने देखा कि उस शिष्य के माथे पर चोट लगी है और खून बह रहा है। बुद्ध ने उसे पट्टी की और पूछा, तुम्हें यह चोट कैसे लगी? शिष्य ने कहा कि बुद्ध, वहां के लोग बेहद ही दुष्ट हैं, उन्हें जरा भी बुद्धि नहीं है। मैं उस गांव में भिक्षा लेने गया पर किसी ने मुझे भिक्षा नहीं दी, सब मुझे गालियां दे रहे थे। एक व्यक्ति ने मुझे भिक्षा तो दी लेकिन नीचे फेंक कर और कहा, इसे उठा लो। मैंने उन्हें काफ़ी समझाया लेकिन वो मेरी बात सुनने को तैयार ही नहीं थे।
उल्टा उन्होंने मेरे साथ हाथापाई की, जिससे मुझे चोट लग गई। हे बुद्ध, आप मुझे दूसरी जगह भेजें जहां के लोगों में बुद्धि हो, इस तरह ना हो। बुद्ध शिष्य की बात सुनकर मुस्कुराए और बोले कि अगर तुम्हें दूसरे गांव में भी ऐसे ही लोग मिले तब तुम क्या करोगे? शिष्य ने कहा, हे बुद्ध, ऐसे लोगों को कोई ज्ञान नहीं दे सकता। वो लोग अज्ञानी हैं, उन्हें कौन समझाएगा? बुद्ध ने कहा, वो लोग अज्ञानी नहीं बल्कि ज्ञानी ही हैं। उनके पास बहुत बुद्धि है, परंतु उनके पास खुद का ज्ञान है। अब अगर तुम किसी दूसरे के ज्ञान को चोट पहुंचाओगे तो वो कुछ तो कहेंगे ही। तुम्हें ऐसे लोग हर जगह मिलेंगे, तब तुम अपना ज्ञान उन्हें कैसे दोगे? बुद्ध ने शिष्य को कहा कि आज तुम आराम करो, कल शाम को मेरे पास आना। शिष्य बुद्ध को प्रणाम करके चला गया। अगली शाम जब वो वापस बुद्ध के पास आया तब वहाँ एक और बुद्ध की शिष्य मौजूद थे। उनके हाथ में चोट लगी हुई थी। बुद्ध ने उस शिष्य के हाथ पर चोट देख उस पर पट्टी की और उस शिष्य से पूछा कि तुम्हें ये चोट कैसे लगी? शिष्य ने कहा, हे बुद्ध, आपने पूर्व के एक गांव में मुझे जाने के लिए कहा था, वहीं मुझे ये चोट लगी। बुद्ध ने कहा, वहां तुम्हारे साथ क्या क्या हुआ तो मुझे बताओ। शिष्य ने कहा, हे बुद्ध, वहां पर मैंने सबसे भिक्षा मांगी, लेकिन किसी ने मुझे भिक्षा नहीं दी। एक व्यक्ति जिसने भिक्षा दी थी उसने भी वो मुझे ज़मीन पर फेंक कर दी और कहा उसे उठा लो। मैंने चुपचाप उसे उठाकर अपने पात्र में रख दिया और उसे कल्याण का आशीर्वाद दिया। तब उस व्यक्ति ने मुझसे कहा कि आप बड़े ही अजीब व्यक्ति हो, मैं आपका अपमान कर रहा हूँ और आप मुझे आशीर्वाद दे रहे हैं। मैंने उनसे कहा कि आप दानी हैं, आपने मुझे दान दिया है, इसलिए मैं आपको आशीर्वाद दे रहा हूँ। फिर वहाँ से मैं आगे गया तो कुछ लोगों ने मुझे वहाँ से जाने के लिए कहा। उन्होंने कुछ मुझे अपशब्द कहे और मुझ पर पत्थर फेंके, जिससे मुझे चोट लग गई। जब मैं वापस आ रहा था तब मैंने एक माँ को रोते देखा। वो अपने बीमार बच्चे को लेकर चिंतित थी। मैं तुरंत जंगल से जाकर उसके लिए जड़ी बूटी ले आया, लेकिन वहाँ के लोग मुझे जड़ी बूटी देने नहीं दे रहे थे। फिर मैंने उनसे विनती की वो मुझे उस बच्चे का इलाज करने दें, उसके बाद वो जैसा कहेंगे मैं ठीक वैसे ही करूँगा।
फिर जिस व्यक्ति ने मुझे भिक्षा दी थी उसने गांव वालों को समझाया। तब उन्होंने मुझे उस बच्चे को जड़ी बूटी लगाने दी। उसके बाद वो बच्चा ठीक हो गया। फिर गांव वालों ने मुझसे अपने किए गए अभद्र व्यवहार के लिए क्षमा मांगी और मुझे धन्यवाद कहा। फिर मैं वहां से वापस आ गया। हे बुद्ध, आपसे एक विनती है, उस गांव के लोग बहुत भोले भाले सीधे हैं, क्या मैं रोज़ उसी गांव में जाकर भिक्षा मांग सकता हूँ? ये सभी बात वो पहला शिष्य भी सुन रहा था। उसने ये सुनते ही बुद्ध के चरणों में गिरकर कहा, हे बुद्ध, मैं समझ गया हूँ कि अभी मैं उस लायक नहीं हुआ कि दूसरों को ज्ञान दे सकूं। बुद्ध ने कहा, हमें बाहर वैसे ही लोग दिखाई देते हैं जैसे हम भीतर से होते हैं। जब तक हम स्वयं को नहीं बदलते तब तक हम किसी को भी नहीं बदल सकते। खुद में परिवर्तन करना बेहद ज़रूरी है। कोई भी बात बताने से पहले उसे आचरण में लाना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि आचरण में लाई हुई चीज़ को बताना, समझाना बहुत आसान होता है और उसे लोग बेहद आसानी से अच्छे से समझ पाते हैं। दोस्तों, आपने क्या सीखा इस कहानी से? कमेंट करके ज़रूर बताना। धन्यवाद।
एक समय की बात है, एक राज्य में एक प्रतापी राजा राज्य करता था। एक दिन उसके दरबार में एक विदेशी मेहमान आया और उसने राजा को एक सुंदर पत्थर उपहार स्वरूप प्रदान किया। राजा वह पत्थर देख बहुत प्रसन्न हुआ। उसने उस पत्थर से भगवान विष्णु की प्रतिमा का निर्माण कर उसे राज्य के मंदिर में स्थापित करने का निर्णय लिया और प्रतिमा निर्माण का कार्य राज्य के महामंत्री को सौंप दिया। महामंत्री गांव के सर्वश्रेष्ठ मूर्तिकार के पास गया और उसे वह पत्थर देते हुए बोला, महाराज मंदिर में भगवान विष्णु की प्रतिमा स्थापित करना चाहते हैं। सात दिन के भीतर इस पत्थर से भगवान विष्णु की प्रतिमा तैयार कर राजमहल पहुंचा देना। इसके लिए तुम्हें पचास स्वर्ण मुद्राएं दी जाएंगी। पचास स्वर्ण मुद्राओं की बात सुनकर मूर्तिकार खुश हो गया और महामंत्री के जाने के पश्चात प्रतिमा निर्माण का कार्य प्रारंभ करने के उद्देश्य से अपने औजार निकाल लिए। अपने औजारों में से उसने एक हथौड़ा लिया और पत्थर तोड़ने के लिए उस पर हथौड़े से वार करने लगा, किंतु पत्थर जस का तस रहा। मूर्तिकार ने हथौड़े के कई वार पत्थर पर किए, किंतु पत्थर नहीं टूटा। पचास बार प्रयास करने के उपरांत मूर्तिकार ने अंतिम बार प्रयास करने के उद्देश्य से हथौड़ा उठाया, किंतु यह सोचकर पत्थर पर प्रहार करने के पूर्व ही उसने हाथ खींच लिए कि जब पचास बार मारने से पत्थर नहीं टूटा तो अब क्या टूटेगा।
वह पत्थर लेकर वापस महामंत्री के पास गया और उसे यह कहकर वापस कर आया कि इस पत्थर को तोड़ना नामुमकिन है, इसलिए इससे भगवान विष्णु की प्रतिमा नहीं बन सकती। महामंत्री को राजा का आदेश हर स्थिति में पूरा करना था, इसलिए उसने भगवान विष्णु की प्रतिमा निर्माण करने का कार्य गांव के एक साधारण से मूर्तिकार को सौंप दिया। पत्थर लेकर मूर्तिकार ने महामंत्री के सामने ही उस पर हथौड़े से प्रहार किया और वह पत्थर एक बार में ही टूट गया। पत्थर टूटने के बाद मूर्तिकार प्रतिमा बनाने में जुट गया। इधर महामंत्री सोचने लगा कि काश पहले मूर्तिकार ने एक अंतिम प्रयास और किया होता तो सफल हो गया होता और पचास स्वर्ण मुद्राओं का हकदार बनता। दोस्तों, हम भी अपने जीवन में ऐसी परिस्थितियों का सामना करते रहते हैं। कई बार किसी कार्य को करने के पूर्व या किसी समस्या के सामने आने पर उसका निराकरण करने के पूर्व ही हमारा आत्मविश्वास डगमगा जाता है और हम प्रयास किए बिना ही हार मान लेते हैं। कई बार हम एक दो प्रयास में ही असफलता मिलने पर आगे प्रयास करना छोड़ देते हैं, जबकि हो सकता है कि कुछ प्रयास और करने पर कार्य पूर्ण हो जाता या समस्या का समाधान हो जाता। यदि जीवन में सफलता प्राप्त करनी है तो बार बार असफल होने पर भी तब तक प्रयास करना नहीं छोड़ना चाहिए जब तक सफलता मिल नहीं जाती। क्या पता जिस प्रयास को करने के पूर्व हम हाथ खींच लें वही हमारा अंतिम प्रयास हो।
किसी गांव में मंगल नाम का व्यक्ति रहता था। वो अकेले ही अपना उस गांव में जीवन व्यतीत कर रहा था। वो प्रतिदिन जंगल अपनी बैलगाड़ी लेकर जाता और खूब सारी लकड़ी काट कर लेकर आता और शहर में उन्हें ले जाकर बेच देता, जिससे उसे कुछ पैसे मिल जाते और उसी से वो अपने जीवन का निर्वाह करता था। एक दिन दोपहर के बाद का समय था। मंगल बैलगाड़ी पर लकड़ियां लेकर शहर की ओर जा रहा था। तभी बाग में उसे एक ऐसा आदमी मिला जो पैदल चलते चलते थक गया था। वो आदमी शहर का रहने वाला था। उसका नाम सूरज था। मंगल को देख सूरज कहता है कि भाई, यदि आप शहर की तरफ जा रहे हो तो मुझे आप अपनी बैलगाड़ी पर बिठा लें। मैं पैदल चल चल कर थक गया हूँ और यहाँ कोई सवारी भी नहीं मिल रही है। यदि आप मेरी मदद कर देंगे तो मैं आपका बहुत आभारी रहूँगा। मंगल मान जाता है और सूरज को बैलगाड़ी पर बिठाकर ले जाता है और कहता है, यदि मनुष्य ही मनुष्य की सहायता नहीं करेगा तो कौन करेगा। दोनों पूरे रास्ते बहुत प्रेम से बात करते हुए आते हैं। जब वो शहर में पहुंच जाते हैं तब सूरज मंगल को अपने घर का पता देते हुए कहता है कि तुम अपना काम करके मेरे घर अवश्य आना। मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे अतिथि बनकर मेरे यहाँ पधारो। तुम्हारा आदर सत्कार कर मुझे बेहद सुख प्राप्त होगा। मंगल सूरज की बात सुनकर उससे कहता है कि मैं ज़रूर आऊँगा और सूरज अपने घर की ओर निकल जाता है। अपने घर पहुंचकर सूरज बड़े ही उत्साहपूर्वक मंगल की राह देखने लगता है।
मंगल जब लकड़ियां बेचकर वहां पे आता है तो संध्या होने के बाद वो सूरज के घर के लिए निकल जाता है। जैसे ही मंगल सूरज के घर पहुंचता है वो उसे देख बहुत प्रसन्न हो जाता है और बड़े ही आदर से उसका स्वागत करता है, उसे अच्छे से अच्छा खाना खिलाता है और उसके सोने का सुंदर प्रबंध करता है। रात में दोनों देर तक आपस में बातचीत करते रहे। अब सूरज और मंगल में गहरी मित्रता हो गई। अगले दिन मंगल वापस से गांव के लिए निकल गया। अब मंगल जब भी गांव जाता सूरज से मिलने अवश्य जाता और उसके ही घर रहा करता। एक बार मंगल शहर गया हुआ था। उस दिन पूर्णिमा की रात थी। मंगल लकड़ियां बेचने के बाद सूरज के घर के लिए निकल जाता है और उससे मिल वहीं रुक जाता है। करीब रात के नौ बज रहे थे। आकाश में पूर्णिमा का चंद्रमा हंस रहा था। धरती पर चांदनी चारों ओर दूध की धारा की तरह बह रही थी। पेड़ पौधे उस धारा में नहाकर सफ़ेद से हो गए थे। सूरज मंगल को अपने साथ ले जाता है और उससे कहता है कि आज मैं तुम्हें एक ऐसा दृश्य दिखाऊंगा जो तुमने आज तक नहीं देखा होगा, उसके बारे में सोचा तक नहीं होगा। वो दृश्य इतना सुंदर है। और इतना कहकर मंगल को जल्दी से अपने साथ ले जाता है। सूरज की बात सुन मंगल उससे पूछता है कि लेकिन तुम मुझे ऐसा क्या विशेष दिखाने वाले हो, बताओ तो सही। सूरज मंगल से कहता है कि यदि तुमने ये दृश्य देख लिया तो हैरान हो जाओगे। मेरे नगर में राजा का एक प्रधान खजांची रहता है। उसका सिद्धांत है खाना पीना और आनंद से रहना। उसका कहना है कि एक दिन मनुष्य को सब कुछ छोड़कर जाना पड़ता है, अतः संग्रह से कोई लाभ नहीं। मनुष्य को अपने जीवन में ही अपनी उपार्जित वस्तुओं का उपभोग कर लेना चाहिए। ये खजांची रोज़ बड़े ही ठाट से बड़े ही ठाट बाट से भोजन करता है, परंतु पूर्णिमा की रात कुछ अलग होता है। उस रात वो कुछ इस तरह भोजन करता है कि वो दृश्य देखने योग्य होता है। उस खजांची का भोजन सोने के बर्तन में परोसा जाता है। उसका सारा भोजन सोने के बर्तन में ही बनता है। यहाँ तक कि वो जिस चटाई पर बैठकर भोजन करता है वो भी सोने का ही है। वो खजांची पीले रंग के वस्त्र को धारण करता है और सोने के अमूल्य आभूषणों को पहनता है। यहाँ तक कि उसके सभी नौकर चाकर भी पीले वस्त्र और सोने के आभूषण धारण किए रहते हैं। इस चांदनी रात में खजांची के घर एक ऐसी स्वर्ण आभा बिखरी रहती है कि मनुष्य का मन ही कि मनुष्य का मन ही नहीं, देवताओं का मन भी ललक उठता होगा, लालच से भर उठता होगा। नगर के बड़े अमीर भी उस अनुपम दृश्य को देखने के लिए वहां इकट्ठे होते हैं। सूरज की ये बात सुन अब मंगल का भी इस दृश्य को देखने का मन करने लगता है और वो जल्दी जल्दी सूरज के साथ खजांची के भोजन का वो दृश्य देखने के लिए उसके घर पहुंच जाता है। जब वो वहां पे पहुंच जाता है तो देखता है कि वहां पहले से मेला लगा हुआ था। दूसरी तरफ खजांची पीले वस्त्र और सोने के आभूषण को पहन भोजन के करने के लिए सोने की चटाई पर बैठ जाता है और उसके आगे सोने के पात्रों में तरह तरह के व्यंजन परोसे गए हैं। ये सब दृश्य को देख मंगल अपने मन को वश में नहीं कर पाता है। वो धीरे से सूरज से कहता है कि ये तो सच में अद्भुत दृश्य है, मैंने आज तक ऐसा दृश्य कभी कल्पना में भी नहीं सोचा था। देखना तो दूर की बात है, काश मैं भी एक दिन ऐसे ही ढंग से इसी तरह से भोजन करता। पर क्या कभी यह संभव हो सकता है? नहीं, इस गरीब के जीवन में ये कभी नहीं हो सकता। जब मंगल ये बात धीरे से सूरज से कहता है तब खजांची ये बात सुन लेता है। वो दृष्टि उठाकर मंगल की तरफ देखता है। उसे मंगल के मुख पर कुछ अनूठापन सा दिखाई पड़ा। उसे लगा कि इस मनुष्य के शरीर के भीतर कोई चमत्कार है। कुछ समय बाद जब खजांची भोजन कर लेता है तब वो मंगल को अपने पास बुलाता है और उसकी ओर ध्यान से देखने लगता है और मंगल से कहता है कि मैं जानता हूँ कि तुम मेरी तरह ही पूर्णिमा की रात भोजन करना चाहते हो। ये सुन मंगल हैरान हो जाता है कि उसे ये बात कैसे पता चली। खजांची कहता है कि यूँ हैरान मत हो, मैंने तुम्हारी बात सुन ली थी। यदि तुम मेरी तरह भोजन करना चाहते हो तो उसके लिए तुम्हें काफ़ी कठोर तपस्या करनी होगी। क्या तुम ये कर पाओगे? ये सुन मंगल कुछ देर सोच में पड़ जाता है और तब कहता है कि श्रीमान, यदि एक दिन मुझे आपके समान भोजन करने का अवसर मिलेगा तो मैं तब क्या पहाड़ भी उठाने को तैयार हूँ। ये सुन खजांची थोड़ा सोचते हुए कहता है कि नहीं, तुम्हें पर्वत नहीं उठाना पड़ेगा, तुम्हें तीन वर्षों तक खेतों में काम करना होगा। ये सुन मंगल कहता है कि श्रीमान, मैं अपनी इच्छा की पूर्ति के लिए आपके खेतों में काम करने के लिए तैयार हूँ, पर तीन वर्षों के बाद मुझे आपके समान भोजन करने का अवसर प्राप्त होगा ना? मंगल की बात सुन उस खजांची ने दृढ़तापूर्वक उससे कहा कि अवश्य प्राप्त होगा। अब मंगल ने लकड़ियां काटने का काम छोड़ उस खजांची के खेतों में काम करना शुरू कर दिया। अब वो दिन रात उसी के खेतों में काम करता, पसीना बहाता और वहीं पर रात में बाकी मजदूरों के साथ भोजन करके सो जाता। मंगल हर एक मजदूर से प्रेम तो करता था, जब वो बीमार होते तो उनकी सेवा भी करता। सभी मजदूर उसके इस मधुर भाषण और मृदु व्यवहार पर मुग्ध थे। वे उसे अपना भगवान समझने लगे।
उसे खूब मानते थे, उसका सम्मान करते थे। समय बीतता गया और अब वो समय भी आ गया जब तीन वर्ष पूरे हो गए थे। मंगल की लगन और मेहनत और प्रेम से इन तीन सालों में खजांची के खेतों में इतना अनाज पैदा हुआ कि उसके लिए रखना भी कठिन हो गया था। उसका घर अनाजों से भर गया था। खजांची मंगल के श्रम पर प्रसन्न हो गया था। वो उसकी मेहनत लगन से बहुत खुश था। ये सब देख उसके मन में विचार आने लगता है कि ये मनुष्य साधारण मनुष्य नहीं है, अलौकिक है, कोई चमत्कारिक है। जब पूरे तीन वर्ष बीत जाने के बाद मंगल पुनः खजांची के सामने उपस्थित होता है, तब खजांची बड़े ही प्रेम और विनम्रता के साथ मंगल से कहता है कि मैं तुम्हारी इस मेहनत पर बहुत ज़्यादा प्रसन्न हूँ। अब से लेकर मैं पूरे एक दिन तक तुम्हें अपने भवन का मालिक घोषित करता हूँ। तुम्हारा जो मन करे उस हिसाब से सब करना, जो पहनना हो, खाना हो, जैसे रहना हो, ये सब तुम्हें पूरी आज़ादी है। ये सुन मंगल खजांची से कहता है कि मालिक, मैं आपके भवन का मालिक नहीं बनना चाहता। मुझे तो बस आपके समान एक दिन के लिए भोजन करना है, मेरी इतनी सी इच्छा है। ये सुन खजांची मंगल से कहता है कि पर तुमने जिस लगन और मेहनत से काम किया है उसे देखते हुए तुम्हारी ये मजदूरी भी बहुत कम है, तुम केवल एक दिन के लिए मालिक बनोगे। इतना कहकर वो अपने सभी नौकरों को ये आदेश देता है कि एक दिन के लिए मंगल तुम्हारा और इस भवन का मालिक है। तुम सभी को उसकी आज्ञाओं का पालन करना होगा। तुम लोगों को उसी तरह करना होगा जिस तरह मेरी आज्ञाओं का तुम पालन करते हो। भवन का मालिक बनने पर मंगल किम कर्तव्य विमूढ़ हो गया। वो समझ ही नहीं पा रहा था कि उसे क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। बस उसे एक ही बात याद थी कि कल पूर्णिमा की रात है, मैं खजांची के समान ही भोजन करूंगा, मेरी इच्छा पूरी होगी, मेरा जीवन धन्य बनेगा। अगले दिन पूर्णिमा की रात थी। उसी दिन चांदनी खिली हुई थी। मंगल खजांची के समान ही पूरी तरह सज धज के आता है और उस सोने की चटाई पर बैठ जाता है। उसके आगे सोने के बने पात्रों में कई तरह के व्यंजन रखे हुए थे। ये सब देख वो बहुत खुश था। उसी तरह पीले रंग के वस्त्र पहन, सोने के आभूषण पहनकर तैयार था। उसने कभी ये सब सोचा भी नहीं होगा। वो जैसे ही भोजन ग्रहण करने जाता है उसे एक बौद्ध भिक्षु दिख जाता है। उस बौद्ध भिक्षु ने मंगल की तरफ देखा और कहा, बुद्धम शरणम गच्छामि। उस बौद्ध भिक्षु के ये शब्द मंगल के सीधे हृदय में उतर जाते हैं। उसके हृदय के भीतर दिव्य प्रकाश सा दिखने लगता है। उसे ऐसा महसूस होने लगता है जैसे सारा ब्रह्मांड उसके भीतर समाविष्ट हो गया। सारा ब्रह्मांड उसके भीतर है और सारे प्राणी भी।
एक ही क्षण में मंगल का पूरा हृदय परिवर्तन हो जाता है। वो बिना किसी मोह के अपना भोजन भिक्षु को दान कर देता है। ये देख वहीं बैठा खजांची बहुत ही आश्चर्यचकित हो उठता है। वो बड़े ही आश्चर्य से उससे पूछता है कि मंगल, ये सब क्या है? तुमने ये सब क्या किया और क्यों? जिस भोजन के लिए तुमने पिछले तीन वर्षों से इतना परिश्रम किया, कठिन तप किया, आज जब वो भोजन तुम्हें मिला तो तुमने बिना कुछ सोचे समझे उस बौद्ध भिक्षु को दान कर दिया। ऐसा करने के पीछे का कारण क्या है? तब मंगल उस खजांची की तरफ देखकर कहता है कि मैंने जो कुछ भी किया वो ठीक किया। श्रीमान, जो मैं हूँ वही वो बौद्ध भिक्षु भी है। मैंने भोजन किया या बौद्ध भिक्षु ने, एक ही बात है, कोई फ़र्क नहीं है, हम सब एक समान हैं। मंगल की बात सुन खजांची एकदम मुग्ध हो जाता है। वो कहता है कि आज से मैं तुम्हें सदा के लिए अपने घर का मालिक बनाता हूँ। परंतु मंगल ने ये मालिकाना हक भी उस बौद्ध भिक्षु को दान में दे दिया। जब मंगल के इस दान की खबर राजा तक पहुंची, तब वो मंगल के त्याग और सुंदर वचनों से प्रसन्न होकर उसे अपना पूरा राज्य दे देने की घोषणा करता है। लेकिन मंगल ने वो भी ना रखकर वो भी उस बौद्ध भिक्षु को दान में दे दिया। ये सब देखकर वो बौद्ध भिक्षु मुस्कुराने लगता है और कहता है कि इस मनुष्य की मेहनत और लगन पर प्रसन्न होकर महात्मा बुद्ध ने इसे अपनी शरण में ले लिया है और जो प्राणी भगवान बुद्ध की शरण में जाता है उसे ब्रह्मांड का राज्य भी तुच्छ होता है। उसके लिए ये सब कुछ मायने नहीं रखता और ना उसका इन सब में कोई मोह होता है। मंगल के त्याग का प्रभाव खजांची और राजा के मन पर काफ़ी प्रभाव छोड़ता है और तब वो दोनों भी सब कुछ त्याग देने का मन बनाते हैं और अपना सब कुछ छोड़कर बौद्ध भिक्षु बन जाते हैं और धर्म संघ में सम्मिलित हो जाते हैं। दोस्तों, इस बौद्ध कथा से हमें ये शिक्षा मिलती है कि एक मनुष्य को दूसरे मनुष्य की सहायता अवश्य करनी चाहिए, क्योंकि वो अपने श्रम और लगन की दृढ़ता से अपनी मंजिल पर आसानी से पहुंच जाता है। श्रम, सेवा और त्याग ही मनुष्य का सबसे बड़ा गुण है, क्योंकि मेहनती और प्रेमीनिष्ठ मनुष्य को परमात्मा की आशीष अवश्य मिलती है। परंतु आज के समय में मनुष्य के भीतर प्रेम कम और घृणा अधिक बढ़ती जा रही है, जो कि मानवता के विरुद्ध है। बहुत कम ही ऐसे लोग होते हैं जो स्वयं भूखे रहकर दूसरे को भोजन दान करते हैं, वो भी निस्वार्थ भावना से। हमें ऐसे लोगों से ये सब सीखना चाहिए। दोस्तों, आपका क्या मानना है कमेंट करके ज़रूर बताना। धन्यवाद।
बहुत समय पहले एक साधु अपने शिष्य के घर पर उससे मिलने के लिए जाते थे। वो एक दिन के लिए अपने शिष्य के पास ठहर जाते हैं। उनका जो शिष्य था वो बेहद धनी था। उस शिष्य ने कई सारे व्यापार कर रखे थे। उसके पास किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी। उसका घर नौकर चाकरों से भरा रहता था। सब कुछ बहुत सही चल रहा था। वो साधु महाराज साल में एक बार अपने शिष्य के घर आकर ज़रूर ठहरते थे, क्योंकि वो शिष्य जिस नगर में रहता था वहीं पर उन साधु महाराज के भी गुरु रहते थे। तो जब भी साधु महाराज अपने गुरु जी से मिलने आते थे तो अपने शिष्य से मिलने भी ज़रूर आते और एक रात वहीं ठहरते। वो शिष्य भी उनके आने से काफ़ी खुश होता। इस बार भी वो साधु महाराज जब अपने गुरु के मंदिर उनसे मिलने गए तो वापस लौटते समय अपने शिष्य के पास गए, लेकिन हर बार की तरह शिष्य इस बार साधु महाराज के आने पर थोड़ा भी उत्साहित नज़र नहीं आ रहा था। साधु महाराज शिष्य को देख समझ गए थे कि वो इस बार कुछ चिंतित है और दुख में रह रहा है। जो शिष्य उनके आने पर खुशी और उत्साह से झूम उठता था, इस बार वो एकदम चुप था। शिष्य को यूं परेशान देख साधु महाराज उसकी पत्नी के पास जाते हैं और उससे पूछते हैं कि क्या बात है, आपके पति क्यों इतना उदास रह रहे हैं, क्या कोई बड़ी परेशानी आ गई है? साधु महाराज की बात सुन शिष्य की पत्नी उनसे कहती है कि जी महाराज, आजकल उनको व्यापार में दस लाख रुपए का फायदा हो गया है, जिस कारण वो कुछ चिंतित हैं। शिष्य की पत्नी की बात सुन साधु महाराज उससे कहते हैं कि फिर इसमें चिंता की क्या बात है, ये तो बहुत खुशी की बात है। दस लाख रुपए की अधिक कमाई हुई है तो वो अपनी कामयाबी पर खुश होने की जगह दुख क्यों प्रकट कर रहा है? साधु की बात सुन शिष्य की पत्नी मुस्कुराने लगती है और कहती है कि हाँ, यदि आप उनसे पूछेंगे तो वो बोलेंगे कि मुझे व्यापार में दस लाख रुपए का नुकसान हुआ है। ये सारी बात सुनकर साधु महाराज हैरान हो जाते हैं और कहते हैं कि आप इस तरह पहेलियाँ क्यों बुझा रही हैं, बेहतर होगा अब खुलकर मुझे पूरी बात बताएं। कभी आप कहती हैं कि दस लाख रुपए का फ़ायदा हुआ है, फिर आप कह रही हैं कि व्यापार में दस लाख रुपए का नुकसान हुआ है। शायद आप खुद नहीं जानती कि आप क्या कह रही हैं। साधु महाराज की बात सुन शिष्य की पत्नी पुनः हंसने लगती है और कहती है कि महाराज, मैं बिल्कुल सही कह रही हूँ, मेरे पति को फ़ायदा और नुकसान दोनों एक साथ ही हुआ है। ये सुन तब साधु महाराज और भी सोचने लग जाते हैं और फिर कुछ देर सोचने के बाद साधु महाराज शिष्य की पत्नी से कहते हैं कि ये कैसे हो सकता है। तब पत्नी उनसे कहती है कि दरअसल बात यह है, मेरे पति को दस लाख रुपए का नुकसान हुआ है क्योंकि उन्हें उम्मीद थी कि व्यापार में बीस लाख रुपए का फ़ायदा होगा और अधिक धन कमाने की अपेक्षा थी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। उन्हें केवल दस लाख रुपए का ही फ़ायदा हुआ और यही कारण है कि वो ये सोचकर उदास हो रहे हैं कि उन्हें दस लाख रुपए का नुकसान हो गया। शिष्य की पत्नी की ये बात सुन साधु महाराज को और अजीब लगा। उन्हें इस बात का कोई तर्क समझ नहीं आया और जब उनका शिष्य शाम को घर आया तब वो उसके पास बैठते हैं और उससे पूछते हैं कि यदि मैं कुछ पूछूं तो तुम क्या सच बताओगे? शिष्य ने कहा, जी महाराज पूछिए। तब साधु महाराज शिष्य से कहते हैं कि फिर ये बताओ तुम्हारी चिंता का कारण क्या है, तुम इतने परेशान क्यों हो? ये सुन वो शिष्य कहता है कि अब मैं आपको क्या बताऊं महाराज, मुझे व्यापार में दस लाख रुपए का नुकसान झेलना पड़ गया। मुझे तो आशा थी कि मुझे दस लाख का मुनाफा होगा, परंतु ऐसा नहीं हुआ। मुझे तो बीस लाख रुपए के फ़ायदे की उम्मीद थी, लेकिन फ़ायदा सिर्फ दस लाख रुपए का ही हुआ। यही कारण है कि मैं चिंतित हूँ। शिष्य की पूरी बात सुनने के बाद साधु महाराज मुस्कुराने लगे और मन ही मन सोचते हैं कि इस व्यक्ति का पूरा ध्यान इस तरफ है कि उसे दस लाख रुपए का नुकसान हुआ। वो ये नहीं देख रहा कि उसने दस लाख रुपए का मुनाफा कमाया है। उसे इतनी बड़ी तरक्की नहीं दिख रही, बल्कि केवल ये दिख रहा है। तो दुख और उसका ऐसा सोचने का कारण यही है कि ये इंसान केवल उम्मीद पर ही टिका था कि मुझे बीस लाख का फ़ायदा होगा। शिष्य साधु महाराज से पूछता है कि क्या हुआ, आप क्या सोच रहे हैं? तब वो उसे समझाते हुए कहते हैं कि कुमार, तुम्हारी परेशानी और उदासी का कारण तुम्हारी बड़ी उम्मीदें हैं और देखने का नज़रिया है जो कि नकारात्मक है, और इसी वजह से तुम्हारा ध्यान बार बार दस लाख रुपए के नुकसान की तरफ जा रहा है, जबकि तुम उसकी जगह ये सोचकर खुश भी हो सकते हो कि तुम्हें दस लाख रुपए का फ़ायदा हुआ है। मैं तुम्हें बस यही कहना चाहता हूँ कि नकारात्मक सोचने की जगह अपनी सोच को हमेशा सकारात्मक रखो। तुम किसी भी चीज़ का सकारात्मक पहलू देखो, फिर तुम्हें दुख या अफसोस नहीं होगा। यदि तुमने सकारात्मक तरीके से सोचा होता तो तुम अपने दस लाख के हुए मुनाफे के लिए खुशी प्रकट करते। अपने गुरु की ये बात सुन शिष्य सोच में पड़ जाता है और कहता है कि आप सही कहते हैं महाराज, मैंने तो इस नज़रिए से सोचा ही नहीं। तब साधु महाराज शिष्य को आगे समझाते हुए कहते हैं कि ज़रा सोचो, यदि तुमने बीस की जगह दस लाख के फ़ायदे की उम्मीद की होती तो क्या होता? तुम तब भी इस तरह परेशान होते, दुखी होते। शिष्य कहता नहीं, तब मैं खुश होता। तब गुरुजी कहते हैं कि ठीक उसी तरह यदि तुम्हें पाँच लाख रुपए के लाभ की ही उम्मीद होती और ऐसे में अगर दस लाख रुपए का फ़ायदा हो जाता तब तुम्हारी खुशी कहाँ होती? तब तुम और अधिक खुश हो जाते, क्योंकि तब तुम्हें अधिक लाभ हो रहा होता तुम्हारी उम्मीद से ज़्यादा। यानी कि एक बात पूरी तरह यहाँ स्पष्ट है कि मनुष्य के दुख का सबसे बड़ा कारण उसकी उम्मीदें हैं, उसकी आकांक्षाएं हैं और उसके देखने व सोचने के गलत नज़रिए ही होते हैं। मनुष्य की ये बड़ी बड़ी उम्मीदें ही उसे लालची बना देती हैं। उसके मन में बड़ी बड़ी आकांक्षाएं बन जाती हैं। उसके भीतर बस यही रहता है कि मुझे ये भी चाहिए, वो भी चाहिए, और इन सब में अंत में वो बस इस तरह फंस जाता है कि उसे कुछ भी हासिल नहीं होता और तब वो उस बात से दुखी और परेशान हो जाता है। इसलिए कहा जाता है कि मनुष्य को जीवन में उतनी ही उम्मीद रखनी चाहिए जितनी उसने मेहनत की हो। उसे उसी कर्म के हिसाब से फल मिलता है, क्योंकि मेहनत से ज़्यादा बेहतर परिणाम की उम्मीद रखना आपको निराशा की ओर ले जाता है। अंत में साधु महाराज शिष्य से कहते हैं कि क्या अब तुम समझे, तुम भी क्यों परेशान हो? शिष्य दोनों हाथ जोड़कर महाराज से कहता है कि क्षमा करें, मुझे एहसास है कि मैं कहाँ भूल कर रहा था। अधिक की चाह ने मुझसे जो है उसकी खुशी भी छीन ली, लेकिन अब मैं समझ गया हूँ और भविष्य में ऐसी भूल पुनः कभी नहीं करूँगा, सकारात्मक सोच रखूँगा। शिष्य की ये बात सुन साधु महाराज उसे आशीर्वाद दे वहाँ से लौट जाते हैं। बहुत समय पहले की बात है, एक शाम गौतम बुद्ध अपनी कुटिया के बाहर अपने सभी शिष्यों के साथ बैठे हुए थे। तभी वहाँ पर आकाश से उड़ता हुआ एक कबूतरों का जोड़ा आ जाता है। उस जोड़े को देख महात्मा बुद्ध को एक कहानी याद आ जाती है और वो अपने शिष्यों को कहते हैं कि मैं तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ, इसे बड़े ध्यान से सुनना। शिष्य कहते हैं कि जी बुद्ध, आप शुरू करें। बुद्ध कहते हैं कि एक वन में एक वृक्ष पर एक कबूतर और कबूतरी रहते थे। उन दोनों ने वहीं अपना बसेरा बना रखा था। दोनों साथ साथ जाते और अपना भोजन ढूंढा करते थे। कुछ समय बाद कबूतरी उसी वृक्ष की टहनी पर तीन अंडे देती है। एक दिन जब वो रोज़ की तरह कबूतर और कबूतरी भोजन की तलाश में निकले, तब वो खाना ढूंढते हुए कब कुछ दूर चले गए उन्हें पता ही नहीं चला। दूसरी तरफ उसी वृक्ष के पास कहीं से एक लोमड़ी भोजन की तलाश में आ जाती है और पेड़ पर चढ़ने लगती है, ये सोच कि क्या पता ऊपर कुछ मिल जाए। जैसे ही लोमड़ी ऊपर चढ़ती है उसे कबूतरों के अंडे दिख जाते हैं। उन्हें देख लोमड़ी को लालच आ जाता है और वो बहुत खुश हो जाती है कि आज तो उसे अच्छा खासा खाना मिल गया, और वो तुरंत लपक कर उन अंडों को खा जाती है और तुरंत खाकर गायब हो जाती है। वहीं दूसरी तरफ कबूतर और कबूतरी को दूर निकल जाने की वजह से वापस आने में समय लग जाता है। जब वो कबूतर का जोड़ा वापस आता है तो देखता है कि वहाँ उसके अंडे हैं ही नहीं। वृक्ष पर अंडे ना देखकर दोनों परेशान हो जाते हैं। वो कबूतर का जोड़ा पूरे में घूमता रहता है, पूरे जंगल में घूमता है, लेकिन उन्हें कहीं अंडे नहीं दिखते।
तब वो समझ जाते हैं कि किसी जानवर ने आकर उनके अंडों को खा लिया है और दोनों बहुत दुखी हो जाते हैं। दोनों को बहुत बुरा लगता है, उनका मन टूट सा जाता है। तब कबूतर यह निश्चय करता है और कबूतरी से कहता है कि अब वो घोंसला बनाएंगे और उसी में अपने अंडों को संभाल कर रखेंगे ताकि फिर कभी उसके अंडे कोई खा ना जाए। और तब उस कबूतर ने अपने निर्णय अनुसार एक एक तिनके को इकट्ठे करके अपना घोंसला बनाना शुरू कर दिया। लेकिन तभी उसे एहसास हुआ कि उसे तो घोंसला बनाना आता ही नहीं। उसने बहुत प्रयत्न किया लेकिन वो घोंसला तैयार नहीं कर पा रहा था। तब उसका हर प्रयास असफल हो गया। तब उसने मदद के लिए जंगल के दूसरे पक्षियों को बुलाया और उनसे सारी बात कही कि किस प्रकार उनके अंडों को कोई जानवर आकर खा गया, इसलिए वो घोंसला बना रहा है, लेकिन समस्या ये है कि उसे घोंसला बनाना आता ही नहीं। आप सभी मेरी सहायता करें। कबूतर की बात सुन सभी पक्षी उसकी मदद के लिए तैयार हो जाते हैं और तब वो कबूतर के लिए घोंसला बनाना शुरू कर देते हैं। सभी पक्षियों ने अभी कबूतर को घोंसला बनाना सिखाना शुरू ही किया था कि कबूतर ने बोला कि अब वो घोंसला बना लेगा, उसने सब सीख लिया है। उसने केवल उन पक्षियों के बताने के ढंग पर ही ये तय कर लिया कि वो उनके बताए तरीके से स्वयं से अब बना लेगा। कबूतर की बात सुन सभी पक्षी वापस चले जाते हैं। अब कबूतर ने स्वयं से ही घोंसला बनाना शुरू कर दिया। उसने एक तिनका इधर रखा, एक तिनका उधर, लेकिन उससे घोंसला बना नहीं। तब उसे ये समझ आया कि वो अभी भी कुछ नहीं सीखा है। उसने दोबारा पक्षियों की मदद लेनी चाहिए और तब उसने फिर से पक्षियों को बुलाया। सभी पक्षी वापस से आते हैं और फिर से कबूतर को घोंसला बनाने का तरीका बताते हैं। कबूतर का अभी आधा घोंसला बना ही था कि कबूतर ज़ोर से चिल्लाया कि तुम सब छोड़ दो, अब मैं समझ गया हूँ ये कैसे बनेगा। और वो फिर से बिना पूरी तरह सीखे उन पक्षियों को जाने के लिए कह देता है। इस बार कबूतर की बात सुन सभी पक्षियों को बहुत गुस्सा आ जाता है। सभी भड़क जाते हैं कि ये क्या बार बार हमें बुलाता है और बिना पूरी तरह सीखे ही बीच में रोक देता है। सारे पक्षी तिनके वहीं पर छोड़कर गुस्से में चले जाते हैं। अब कबूतर फिर से घोंसला आगे बनाने लगता है, परंतु इस बार भी कई कोशिश करने के बाद भी उससे घोंसला पूरा नहीं बनता। तब कबूतर तीसरी बार उन पक्षियों को बुलाता है, लेकिन इस बार एक भी पक्षी मदद के लिए नहीं आता। वो उससे कहते हैं कि तुम्हें सिखाने का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि तुम ध्यान से सीखना चाहते ही नहीं। वो कबूतर पक्षियों की बात सुन समझ जाता है कि सभी उससे गुस्सा हैं और कबूतर निराश होकर वापस आ जाता है। उसे यह एहसास हो जाता है कि उसे एक बार में ही ध्यान से सीख लेना चाहिए, बिना पूरी तरह सीखे सबको भगा देना उस पर भारी पड़ गया। अंत में महात्मा बुद्ध अपने शिष्यों से कहते हैं कि तब से लेकर आज तक कबूतर को घोंसला बनाना नहीं आया, उसकी एक गलती ने उसे कुछ सीखने नहीं दिया, जिसके परिणाम हम सब देख रहे हैं। और अपनी कहानी को पूरी कर बुद्ध अपने शिष्यों से कहते हैं कि क्या तुम सबको समझ आया इस कहानी से मैं तुम्हें क्या बताना चाहता हूँ? तब सभी शिष्य कहते हैं कि जी बुद्ध, हम ये समझ गए कि किसी भी चीज़ को जब तक आप अच्छे से सीख ना ले उस पर ध्यान से प्रयत्न करते रहना चाहिए, जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, उसमें हमारा ही नुकसान है। यदि हम जल्दबाजी करते हैं तो सिखाने वाला भी आपको नहीं सिखाता और बीच में ही छोड़ देता है, तब आप कुछ नहीं सीख पाते, जिसका नुकसान आपको आज नहीं तो कल ज़रूर होता है। और तब हम अफसोस करते हैं कि हमें वो सीख लेना चाहिए था। इसलिए हर चीज़, हर काम निष्ठा और प्रेम से करें। दोस्तों, इस कहानी से बुद्ध हमें ये शिक्षा देते हैं कि यदि हमें जो काम अच्छे से करना नहीं आता उसे हमें किसी की मदद से पूरी तरह से ध्यान से सीख लेना चाहिए, अन्यथा जो काम हमें नहीं आता हो उसे ज़बरदस्ती करने का दिखावा नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से मदद करने वाला व्यक्ति एक या दो बार तो आपकी मदद करेगा, लेकिन हर बार नहीं, और तब वो आपसे तंग आकर आपको सिखाना भी बंद कर देगा उन पक्षियों की भांति, और तब हम उससे सीख ही नहीं पाएंगे। इसलिए किसी की मदद का सम्मान करते हुए वो काम पूरी निष्ठा के साथ और पूरा ध्यान केंद्रित करके सीखना चाहिए। जब तक आप उसमें निपुण ना हो जाएं तभी आप कुछ सीख पाएंगे।
हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम उन इक्कीस बातों के बारे में जानेंगे जो हमें श्री भागवत गीता से सीखने को मिलती है। इन इक्कीस सीखों को मैं आपको एकदम सिंपल हिंदी, इंग्लिश, उर्दू जो शब्द मुझे मिलेगा उन शब्दों में आपको मैं समझाऊंगा। इसलिए अगले कुछ मिनट्स आपको मेरे एक एक शब्द को ध्यान से सुनना और समझना पड़ेगा। बिना समय बर्बाद किए बढ़ते हैं इतिहास के उस सबसे बड़े ज्ञान के खजाने की तरफ, जो इस दुनिया के ही नहीं बल्कि इस सृष्टि के सबसे बड़े मोटिवेशनल स्पीकर श्री कृष्ण द्वारा दिया गया है और जिसको बड़ी आसानी से समझकर और आसानी से फॉलो करके कोई भी इंसान वो सब पा सकता है जो वो चाहता है। चाहे खुशी पाना हो, चाहे सफलता पानी हो, या चाहे मैनेजमेंट सीखना हो, या चाहे अपनी जिंदगी बेहतर बनानी हो, श्री भागवत गीता से ज्यादा महान कोई और दूसरा कोर्स नहीं हो सकता। आइए शुरू करते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आपको सिंपल से सिंपल वर्ड्स में कैसे भी करके आपको इन इक्कीस सीखों को अच्छी तरह से समझा पाऊं। सीख नंबर वन, इस दुनिया में कुछ भी अच्छा या बुरा बिना किसी कारण के नहीं होता। एक बार पुराने टाइम में एक गांव में एक गरीब औरत रहती थी। उसको जब बच्चा हुआ तो वो बिल्कुल स्वस्थ था, लेकिन एक बार किसी इंसिडेंट की वजह से उस बच्चे के हाथ की एक उंगली कट गई। वो औरत बहुत दुखी हुई कि मेरे बच्चे के साथ ही ऐसा होना था, और वो हमेशा भगवान को इस बात के लिए कोसती थी कि पता नहीं भगवान को मेरे से क्या दुश्मनी थी जो मेरे ही बच्चे की उंगली काट ली। समय बीतता गया। उस गांव में एक दिन साधु के वेश में एक मायावी राक्षस आया। वो राक्षस अपनी शक्तियां बढ़ाने के लिए बहुत सारे बच्चों की बलि चढ़ाना चाहता था।
उसने इस बच्चे को भी किडनैप कर लिया, लेकिन जैसे ही वो उसकी बलि चढ़ाने लगा तो उसको अपने गुरु की शर्त याद आ गई कि जिस भी बच्चे की तुम बलि चढ़ाओ ना, उसके सभी अंग सही सलामत होने चाहिए। और उसको मजबूरी में उस बच्चे को जिंदा छोड़ना पड़ा। और उस दिन उसकी मां को ये रियलाइज हुआ, और जो कि इस वीडियो की हमारी सबसे पहली सीख भी है, कि इस दुनिया में जो कुछ भी होता है, चाहे वो अच्छा हो रहा है या चाहे वो बुरा हो रहा है, वो कभी भी बिना किसी कारण के नहीं होता। सीख नंबर दो, आप किसी भी कंडीशन में कर्म किए बिना और उसका फल पाए बिना नहीं रह सकते। ऐसा हो ही नहीं सकता कि इंसान का शरीर एक सेकंड के लिए भी बिना कर्म किए रह सके। ऐसा हो ही नहीं सकता कि इस सृष्टि का एक कण एक सेकंड के लिए भी बिना किसी कर्म के रह सके। कर्म करना हमारे जीवन का अभिन्न हिस्सा है। अगर हम सोते भी हैं ना तो हमारा दिमाग नहीं सोता है। हम सपने देखते हैं, सांस लेते हैं। हमारे शरीर के हर अंग में करोड़ों सूक्ष्म कण अपना काम करने में लगे रहते हैं। हम कर्म करने से कभी नहीं बच सकते। और ऊपर से भगवान ये भी बोलते हैं कि हमें किसी कर्म में बंद करके नहीं रहना चाहिए। कंफ्यूज हो गए ना आप? देखिए, हम ना तो किसी भी पल कोई काम किए बिना रह सकते हैं और ना ही हमें कर्म में बंद करके रहना चाहिए। कहने का मतलब यह है कि हम जो भी करते हैं वो ये मान कर करें कि करने वाला मैं नहीं हूं, बल्कि करने वाला वो है, ऊपर वाला भगवान। मैं तो केवल एक कारण मात्र हूं उसको करने के लिए। इस काम को मैं नहीं कर रहा हूं, बल्कि ये काम मेरे द्वारा हो रहा है, मेरे द्वारा कराया जा रहा है। और जब हमारी सोच इस लेवल की होगी तो हमें कभी भी कोई भी दुख नहीं मिलेगा, हमें कभी पश्चाताप नहीं होगा, हमें कभी घमंड नहीं होगा। सीख नंबर तीन, दूसरों के गुलाम रहकर खुश रहने की बजाय आजाद होकर खुद के दुखों का सामना किया जाना चाहिए। भले ही आपकी जिंदगी में कितने ही कष्ट हो, लेकिन अगर आप आजाद हो ना तो आप ही वास्तविक मनुष्य हो। श्री भागवत गीता में गुलामी को मौत से भी बुरा बताया गया है। इंसान किस किस का गुलाम नहीं है, वो अपने दिमाग का, अपने विचारों का गुलाम है। आज हम स्मार्टफोन के गुलाम हैं, कहीं काम कर रहे हैं तो किसी के गुलाम होकर काम कर रहे हैं। दूसरों का साथ लेना और दूसरों का गुलाम बनना, इसके बीच में एक हल्की सी लाइन, और इस लाइन के उधर आप चले गए ना तो समझो आप गुलाम बन गए किसी के। और वो लाइन है सेल्फ रेस्पेक्ट। जब तक इंसान अपनी सेल्फ रेस्पेक्ट बना करके कोई काम करता है तब तक वो आजाद रहता है। लेकिन जब वो किसी के सामने इतना गिर जाता है कि उसकी सेल्फ रेस्पेक्ट खत्म होने लगती है तो उसकी लाइफ समस्याओं से घिर जाती है और वो गुलाम बन जाता है। इसलिए दूसरों के गुलाम रहकर खुश होने से अच्छा है कि आजाद होकर खुद की समस्याओं का सामना किया जाए। सीख नंबर चार, वासना, डिजायर, गुस्सा, एंगर और लालच, ग्रीड।
ये तीनों नर्क के दरवाजे हैं। डिजायर्स, बिना किसी मकसद के तो हम जिंदगी जी नहीं सकते देखो, और मकसद पूरा करने के लिए हमारे मन में डिजायर होना बहुत जरूरी है। लेकिन जब वो मकसद केवल और केवल खुद तक ही सीमित होकर रह जाए और आपको इस बात से कोई फर्क ना पड़े कि आपकी डिजायर की वजह से सामने वाले का कितना नुकसान हो रहा है, तो फिर वो डिजायर ना बहुत दुख देने वाली बन जाती है, क्योंकि कभी ना कभी उसके गलत नतीजों का मुकाबला आपको करना पड़ेगा। गुस्सा, गुस्से के बारे में क्या बोलूं, गुस्सा हमारे कमजोर होने का सबसे बड़ा सबूत है। जो इंसान बहुत ज्यादा गुस्सा करता है ना, वो बहुत ज्यादा कमजोर होता है। ठीक है, अगर किसी के अच्छे के लिए आपने गुस्से की एक्टिंग कर ली तो समझ में आता है, लेकिन ये क्या बात हुई कि बी पी हाई हो गया, आंखें लाल हो गई, पसीना आ गया, पूरे आउट ऑफ कंट्रोल हो गए। लालच, सोने की मुर्गी आपने सुनी होगी ना, कहानी थी एक सोने की मुर्गी वाली, जो मुर्गी एक दिन में एक सोने का अंडा देती थी, लेकिन एक दिन उसके मालिक ने अपने मन में लालच किया कि भैया ये अगर मुर्गी डेली अंडा दे रही है तो इसके पेट में पता नहीं कितने अंडे होंगे और मैं डेली एक एक अंडा नहीं ले सकता, मैं आज ही इस मुर्गी का पेट काट करके पूरे अंडे बाहर निकाल लेता हूँ। और आखिर में क्या हुआ, मुर्गी मर गई, उसको अगले दिन से कुछ नहीं मिला। जितना उसको मिल रहा था ना, उसके लालच की वजह से वो भी उसके हाथ से छिन गया। वासना, गुस्सा और लालच, डिजायर, एंगर एंड ग्रीड, ये तीनों नर्क के दरवाजे हैं। और मरने के बाद वाले नर्क की बात नहीं कर रहा मैं, नर्क समान जिंदगी जीना मरकर नर्क जाने से भी बुरा है। सीख नंबर पांच, इंसान जब पैदा होता ना तो वो नंगा आता है और मरता है तब भी उसको ऐसे ही जला दिया जाता है, उसके साथ में कुछ नहीं जाता, वो कुछ नहीं लेकर जा पाता। जिंदगी में जो कुछ भी आपको यहां आने के बाद मिला है वो आपके आने से पहले किसी और का था, और जब आप यहां से चले जाओगे तो वो सब किसी और का हो जाएगा। जो पैसा आपके पास है ना आज, जो नाम आपके पास है, जिस पोजीशन पे आप, उस पोजीशन पे आपसे पहले कोई और था। आज भले ही आप वहां हो, लेकिन कल कोई और आपसे वो जगह छीन लेगा। और यही सृष्टि का नियम है। और भागवत गीता की वो सबसे बड़ी सीख है जो आज हर एक पृथ्वीवासी को समझनी चाहिए। तो अगर बदलाव इस दुनिया का नियम है तो फिर ऐसी कौन सी चीज है जो हमेशा रहती है? कोई तो चीज होगी जो हमेशा आपके जाने के बाद भी इस दुनिया में रहेगी, एंड that is इंसानियत। सबसे पहले एक अच्छा इंसान बनिए। हर एक मनुष्य उस परमात्मा का अंश है और हमारे सीधे तार उस परमात्मा से जुड़े हुए हैं। हमारी आत्मा कभी गलत नहीं हो सकती, पर हम शरीर के सुखों के लिए गलत कामों में लग जाते हैं और उनका नतीजा भी गलत होता है। खैर छोड़िए, आज हमारे पास जो कुछ भी है, चाहे हमारा प्यार हो, कोई रिश्ता हो, पैसा हो या नाम हो, वो हमसे एक ना एक दिन जरूर छिन जाएगा, जरूर दूर चला जाएगा। और ये ही इस सृष्टि का नियम है कि जो कल किसी और का था वो आज आपका है, लेकिन आज जो आपका है ना वो आने वाले कल में किसी और का हो जाएगा। इस वीडियो की सीख नंबर छह है, आज आप अपनी जिंदगी में जो कुछ भी हो वो केवल और केवल आपकी सोच की वजह से हो। आज कोई भी इंसान अगर किसी लेवल पर है ना, चाहे वो लेवल ऊपर हो नीचे हो, वो केवल और केवल उस बंदे की सोच की वजह से है, केवल और केवल वो आपके खुद के सेल्फ बिलीफ की वजह से है। अगर एक भिखारी भी अमीर बनना चाहता है ना, और अगर वो बनना चाहे तो वो अमीर बन सकता है। इस दुनिया के किसी माई के लाल में इतनी हिम्मत नहीं है कि उसको अमीर बनने से रोक सके। और अगर एक अमीर बर्बाद होना चाहता है वो भी आसान है। अगर कोई क्रिकेट का भगवान है ना तो वो केवल और केवल उसकी सोच की वजह से है। अगर कोई एथलीट किसी कंपटीशन में गोल्ड मेडल लेके आता है तो वो केवल और केवल उसकी मजबूत थिंकिंग प्रोसेस की वजह से वो स्पोर्ट्स पर्सन गोल्ड मेडल लेके आता है। किसी भी काम को एक्चुअल में यानी कि फिजिकली कंप्लीट करने में बहुत टाइम लग सकता है, दस साल लग सकते हैं, पचास साल लग सकते हैं, यहाँ तक कि अपनी पूरी उम्र निकल सकती है। लेकिन उतने साल तक अगर आप अपना मार्ग नहीं भटकते तो वो केवल और केवल आपकी सोच की वजह से है। अगर आपने अपने मन में किसी मंजिल को जीत लिया है तो उसको एक्चुअल में जीतना मात्र एक औपचारिकता रह जाती है। भागवत गीता से मिलने वाली और इस वीडियो की सातवीं सीख है, इस दुनिया में सबसे शांत इंसान केवल वो है जिसकी बुद्धि और आत्मा दोनों एक पक्ष में है, जिनका दिमाग और दिल एक तरफ है। सुनने में अजीब है, वो इंसान कभी भी खुश नहीं रह सकता जिसके विचारों में बहुत सारी इच्छाएं होती हैं, और जब इच्छाएं पूरी नहीं होती ना तो उस बंदे के अंदर क्रोध पैदा होने लगता है कि मेरा ये काम क्यों नहीं हो रहा। अगर आप अपने आप को काबू में करके वो कर पाते हैं जो आप करना चाहते हैं और जो वास्तव में सही है और आपको संतुष्टि देता है और जो कि वास्तव में आपको करना चाहिए, तो आपको खुश रहने से कोई नहीं रोक सकता। हमारे मन के अशांत रहने का सबसे बड़ा कारण यही है कि हम बहुत सारी डिजायर्स के पूरे होने की शर्त पर खुशियों को बांध के रख देते हैं एक कोने में, जबकि हैप्पीनेस क्या है? It's the state of mind. खुशी एक मानसिक अवस्था होती है। इसलिए ही कहा जाता है कि जो आपका मन करे वो कीजिए। अगर आपका मन करता है कि यार खुले आसमान में उड़ान भरूं मैं, तो उड़ान भरिए। अपने विचारों को अपने दिल से सहमत रखिए। सीख नंबर आठ, कोई भी काम अच्छा और बुरा केवल एक वजह से बनता है कि उसको करने के पीछे आपका इरादा कैसा है, आपका इंटेंशन क्या है उसको करने के पीछे। आप उस काम को करना क्यों चाहते हैं? क्या आप उस काम को इसलिए कर रहे हैं कि जिससे आपका कोई स्वार्थ पूरा हो, या आप उस काम को इसलिए कर रहे हैं कि किसी का भला हो जाए? काम भले ही एक ही हो, लेकिन उसका नतीजा इस बात पे डिपेंड करता है कि आपका उद्देश्य सही है या बुरा है। महाभारत के युद्ध में लड़ाई पांडव भी कर रहे थे और लड़ाई कौरव भी कर रहे थे, पर दोनों के उद्देश्य बिल्कुल विपरीत थे। पांडव धर्म के लिए युद्ध कर रहे थे और कौरव अधर्म के लिए।
दोनों एक ही मैदान में थे और दोनों ही अपनी पूरी पूरी ताकत के साथ एक दूसरे से लड़ रहे थे। काम एक होने के बाद भी, मेहनत एक होने के बाद भी कौरव हार गए और पांडव जीत गए। कारण था इंटेंशन, इरादा। एक का इंटेंशन सही था, दूसरे का गलत था। इस वीडियो की और भागवत गीता की नौवीं सीख है, सच्चाई और अच्छाई को ना कभी हराया जा सकता है और ना कभी छिपाया जा सकता है। इसलिए सच कहने से और अच्छे काम करने से कभी मत डरिए। इस विषय के बारे में भगवान बुद्ध भी कहते हैं कि सच्चाई और सूरज को ज्यादा देर तक छिपाया नहीं जा सकता, सच्चाई और चंद्रमा को ज्यादा देर तक छिपाया नहीं जा सकता। एक वक्त आने पर उनको दुनिया के सामने आना ही होता है, आप उनको सामने आने से रोक नहीं सकते। इसलिए अगर आज आप कोई ऐसा काम कर रहे हो जो गलत है, जिसमें झूठ है, तो आपको उस काम को आज ही छोड़ देना चाहिए, क्योंकि किसी ना किसी दिन आपकी सच्चाई इस दुनिया के सामने जरूर आएगी। हम आजकल अपनी लाइफ में बहुत सारे झूठ डेली बोलते हैं। कई बार किसी के आरोप से बचने के लिए झूठ बोलते हैं, तो कई बार अपना फायदा देखने के लिए झूठ बोलना पड़ता है। श्री भागवत गीता में यह भी कहा गया है कि अगर आप कोई ऐसा सच बोलते हैं जिससे किसी मासूम के साथ अन्याय होता हो, तो ऐसा सत्य अच्छा नहीं होता। और अगर आप ऐसा असत्य बोलते हो जिससे किसी का भला होता है पर किसी का नुकसान नहीं होता, तो ऐसा असत्य भी बुरा नहीं होता। किसी का बुरा नहीं होना चाहिए, किसी के साथ अन्याय नहीं होना चाहिए। इस सत्य असत्य और असत्य सत्य को समझना बहुत बारीकी का काम है। इसलिए अपने विवेक से दो बार सोच करके उसके बाद ही ये निर्णय लें कि आपको क्या बोलना चाहिए, आपको क्या करना चाहिए। सीख नंबर दस, अगर आप जिंदगी में कुछ पाना चाहते हैं तो आपको उसके लिए संघर्ष करना पड़ेगा। और अगर आप संघर्ष नहीं करना चाहते हैं तो आपको इस बात का दुख नहीं होना चाहिए कि आपको वो सब हासिल नहीं हुआ जो आप हासिल करना चाहते थे। You must accept the result of your karmas. अगर आपको अपने कर्मों का अच्छा नतीजा चाहिए या आपके लिए अपनी जिंदगी में कुछ हासिल करना बहुत जरूरी है, तो फिर आप ये मत देखिए कि मेहनत करने का सही समय कौन सा है। आप ये मत देखिए कि आपको भूख लग रही है, प्यास लग रही है। आप ये मत देखिए कि आपको नींद आ रही है या गर्मी लग रही है, सर्दी लग रही है। अगर आप जिंदगी में कुछ पाना चाहते हैं या आपकी जिंदगी में किसी लक्ष्य के बहुत खास मायने हैं, तो फिर आपको संघर्ष करना ही पड़ेगा। और अगर आप संघर्ष नहीं करना चाहते हैं तो फिर आपको जितना कम मिले या नहीं मिले, या आपका बुरा हो, आपके साथ गलत हो, आपके साथ पार्शियलिटी हो, अन्याय हो, आपके अंदर होनी चाहिए इतनी हिम्मत कि आप उन दुखों को सहन कर सको, क्योंकि ये आपकी लाइफ थी, आपका ड्रीम था और आपकी मेहनत थी। जिसको मेहनत करनी थी वो मेहनत करके सुखों को भोग रहा है, और जिसको कोरे सपने देखने थे वो आज भी वैसा ही है जैसा वो तब था जब उसने वो सपना देखना शुरू किया था। आपको संघर्ष करना पड़ेगा अपने सपनों के लिए। सीख नंबर ग्यारह, आपको काम करने की तो छूट है, लेकिन आप कभी भी अपने आप को उस काम में होने वाली आपकी जीत या हार में खुद को बांध करके नहीं रखना चाहिए। ये एकमात्र ऐसी चीज है जो अगर इंसान समझ ले, जो अगर इंसान समझ ले तो उसके हंड्रेड परसेंट दुख समाप्त हो सकते हैं और वो बिना डिस्टर्ब हुए मेहनत कर सकता है। और ऐसी कोई मंजिल नहीं बचेगी इस दुनिया में जिसको वो फिर हासिल ना कर सके। और सबसे शानदार बात यह होगी कि बहुत कुछ अचीव करने के बाद भी आपको कभी घमंड नहीं होगा। आपका कभी भी किसी काम को करने का ये उद्देश्य नहीं होना चाहिए कि अगर मैं ये काम कर दूंगा तो मुझे ये फल मिलेगा। अक्सर ये होता है कि हम मेहनत तो करते हैं, लेकिन उस मेहनत से ज्यादा हमारे मन में डिजायर्स होती है और हम हर वक्त ये सोचते रहते हैं कि यार मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ तो मेरे को सक्सेस क्यों नहीं मिलेगी, मेरे को मिलनी चाहिए सक्सेस, मैं डिजर्व करता हूँ। और हमारी एक्सपेक्टेशंस इतनी हाई हो जाती है जितनी हमारी मेहनत होनी चाहिए। लेकिन अगर आप अपने काम में सफल नहीं हो पाते तो एक बात आपको जरूर याद रखनी चाहिए कि अगर आप इस काम में सफल नहीं हुए तो कोई और इस काम में जरूर सफल हुआ होगा, क्योंकि उसने आपसे ज्यादा मेहनत करी ऑब्वियसली। और अगर वो सफलता उसको ना मिलकर आपको मिल जाती तो उसके साथ में अन्याय होता, कहीं ना कहीं अन्याय होता, क्योंकि उसने आपसे ज्यादा मेहनत करी है, क्योंकि उसके कर्म आपसे ज्यादा संघर्षशील रहे हैं। और जिस दिन आपका कर्म सबसे ज्यादा संघर्षशील बन जाएगा ना, उस दिन सफलता आपकी भी हो जाएगी, इसमें कोई डाउट नहीं। लेकिन श्री भागवत गीता में श्री कृष्ण रिजल्ट के बारे में सोचने से तो क्लियर मना करते हैं कि अर्जुन तू चाहे ये लड़ाई जीते या हारे, तू आएगा मेरे पास ही। ना तो ये है कि तू जीत करके कहीं और चला जाएगा और ना ही ये है कि तू हार करके कहीं और चला जाएगा। जैसा सब पहले था वैसा बाद में भी होगा। इसलिए तू उठ और इस युद्ध के परिणाम के बारे में सोचे बिना ये समझ कर लड़ाई कर कि ये लड़ाई तू नहीं बल्कि मैं, यानी कि खुद स्वयं श्री कृष्ण कर रहा हूं। और फिर जो भी परिणाम आए इस लड़ाई का, कि अर्जुन को केवल लड़ाई लड़नी थी वो लड़ा और श्री कृष्ण का काम परिणाम देना था उन्होंने दिया। श्री कृष्ण ने कहा है कि हे अर्जुन, तू तो केवल एक जरिया है उस काम को करने का, तू तो केवल एक छोटी सी वजह है उस काम की, पर वास्तव में तो मैं कृष्ण ही कर रहा हूं उस काम को। दोस्तों, आप केवल अपनी मेहनत पर ध्यान दीजिए। कोई आपको लूजर कहे या आपको फेलियर कहे, आपका काम है केवल काम करना, अपना काम करते रहें। सीख नंबर बारह, इस दुनिया में हम सब अपने आप को बेहतर बनाने के लिए आए हैं, कुछ बेहतर सीखने के लिए आए हैं, और जो ऐसा नहीं कर रहा ना वो हर दिन मर रहा है। इंसान का नाश दो तरह से होता है। एक तो जब उसका शरीर बूढ़ा हो जाए और रगों में खून दौड़ना बंद हो जाए और दिल काम करना बंद कर दे तो उसकी मौत हो जाती है, जिसको हम सब जानते हैं, ठीक है। और दूसरी मौत कब होती है इंसान की, दूसरा नाश कब होता है? जब वो अपने मन से हार जाता है और अपने मन में ये बिठा लेता है कि इस काम को मैं नहीं कर सकता। जब इंसान अपने आप को समस्याओं के सामने इंफीरियर समझने लगता है ना कि ये मेरी समस्या मेरे से बहुत बड़ी है, मैं इनको नहीं कर सकता, और जब इंसान की हिम्मत मरती है तो इंसान भी जिंदा लाश की तरह हो जाता है। इसलिए श्री भागवत गीता में कहा गया है कि हमारी आत्मा हर जन्म में अपने आप को बेहतर बनाती हुई अपनी यात्रा पे आगे बढ़ती रहती है, और जब उसका एक लेवल आता है तो वो परमात्मा से मिल जाती है वापस, और फिर शरीर को वापस धारण नहीं करती। हमारी जो उत्पत्ति है ना, वो अगर उस परमपिता से हुई है जिसको हम भगवान कहते हैं या अल्लाह कहते हैं या जो कुछ भी कहते हैं, धर्म आपके अलग हो सकते हैं, बट ये सोचिए अगर आपको बनाने वाला वो है अगर वो इतना मजबूत है तो आप कमजोर कैसे हो सकते हैं? इसलिए हमें कभी भी अपने मन से हार नहीं माननी चाहिए। श्री भागवत गीता की और इस वीडियो की तेरहवीं सीख है कि इस दुनिया में सबसे ज्यादा हिम्मत वाले और सबसे ज्यादा ताकत वाले वो लोग हैं जो माफ करना जानते हैं। एक बार जरा सोच करके देखिए कि भगवान को कौन सी चीज भगवान बनाती है। श्री भागवत गीता में श्री कृष्ण ने कहा है कि चाहे कोई कितना ही पापी इंसान हो, अगर वो भी अपने बुरे कर्म को छोड़कर अच्छे कर्म करना शुरू कर दे तो उसको वो अपना लेते हैं। यानी कि भगवान इस पूरी सृष्टि के मालिक होकर भी इतने नेक दिल हैं, उनके दिल में सबके लिए जगह है, उनके लिए सब समान है। माफ करना महान व्यक्तित्व की निशानी होती है, क्योंकि माफ वही कर सकता है जो किसी ना किसी रूप में या किसी ना किसी नजरिए में सामने वाले से बड़ा हो, चाहे वो उम्र में बड़ा हो या चाहे वो अच्छे काम करके बड़ा बना हो या चाहे बहुत सारे पैसे कमा के बड़ा बना हो। किसी की गलती पर नाराज होना या उस पर गुस्सा करना बहुत आसान काम है, कोई भी कर सकता है, लेकिन हिम्मत वाले लोग ही गलती करने वाले को माफ करके एक और मौका दे सकते हैं। सीख नंबर चौदह, इस दुनिया में जब भी कोई इंसान महान बनकर कुछ करता है ना, तो बाकी की दुनिया भी वैसा ही करती है। आजकल हम देखते हैं कि जब कोई फिल्मी हीरो ऐसी नई हेयर स्टाइल के साथ में आता है किसी मूवी में ना, या किसी एक अलग नए डांस स्टेप के साथ आ गया, तो वो tranding में आ जाती है ना, हर कोई उसकी कॉपी करता है, ट्रेंड बन जाता है वो। ताजुब की बात यह है कि ये देखिए कि ये बात श्री कृष्ण ने महाभारत में कही थी, जो कितने ही हजारों साल पुरानी बात है, कि हे अर्जुन, अगर तू लड़ाई नहीं करेगा तो हर कोई तेरी बुराई करेगा और तेरे वंश को गालियां देगा कि अर्जुन कितना कायर था। लेकिन अगर तू अपना युद्ध करके जीत जाएगा तो इससे आगे आने वाली जो दुनिया होगी ना, उसमें तू एक एग्जाम्पल सेट करे, और वो एग्जाम्पल ये होगा कि धर्म की अधर्म पर जीत हो ही जाती है। और अर्जुन जो तू करेगा उसकी बहुत बड़ाई होगी और तेरी आने वाली पीढ़ियां भी ना वो फिर तेरी तरह ही करेगी। भगवान श्री कृष्ण के इस वाक्य में एक और गहरा अर्थ छिपा हुआ है कि अगर आप आज अपनी जिंदगी में किसी ऐसे लेवल पे हो जिस लेवल पे जाना एक सामान्य इंसान के लिए आसान बात नहीं होती, तो आपको अपनी हाई पोजीशन से इस दुनिया में ऐसे एग्जाम्पल सेट करने चाहिए जिनसे सब लोगों की भलाई हो और सबको सही रास्ता दिखे। सीख नंबर पंद्रह, आपकी जिंदगी केवल तब बदलती है जब आप अपने सोचने का तरीका बदलते हैं, जब आप एक अलग तरीके से सोचते हैं, जब आप एक अलग तरीके से सोचते हैं, उन सब चीजों को देखते हैं जो आज आपके पास में है। केवल आपका खुद को अलग देखने और अलग सोचने का तरीका ही आपको इस दुनिया में सबसे अलग बना सकता है। हम सब अपनी लाइफ में बहुत कुछ करना चाहते हैं। हम सब सपने देखते हैं कि मेरे पास करोड़ों रुपए हों, है ना, हम सब देखते हैं, you know, मेरे पास एक शानदार बड़ी सी कार होनी चाहिए, मेरे पास बहुत ही प्रॉफिट वाले बिजनेस होने चाहिए। ऐसा सोचना बहुत अच्छी बात है, सोचिए, हर किसी को हक है सोचने। अगर आप एक अच्छी कल्पना कर सकते हैं तो ये एक बहुत बड़ा सबूत है इस बात का कि आप जिंदा हैं और अपनी जिंदगी जी रहे हैं। आपको अपने बड़े बड़े सपनों के साथ में अपना सोचने का तरीका भी बदलना पड़ेगा। अगर आपको वो सब हासिल करना है जिनको आज तक आप हासिल नहीं कर पाए, तो आपको ऐसा कुछ करना पड़ेगा जो आज तक आप नहीं कर पाए हैं। और आप वही सोचते रहेंगे और वही करते रहेंगे जैसा आप आज तक करते आए, तो आपको इस बार भी वही मिलेगा जैसा आपको आज तक मिलता आया। शब्दों में मत फंसिए, भावनाएं समझिए। कुछ अलग पाने के लिए कुछ अलग करना पड़ता है। अपने सोचने का अलग नजरिया आपका आपका अपनी परिस्थितियों को देखने का अलग नजरिया और अपने काम करने का एक अलग यूनिक तरीका ही आपको एक अलग यूनिक और महान इंसान बना सकता है। भागवत गीता की और इस वीडियो की सोलहवीं सीख है कि हमें लगता है कि मन को गुलाम बनाना मुश्किल है, लेकिन भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि इस दुनिया में ऐसा कुछ भी असंभव नहीं है और हम अपने दिमाग को, अपने विचारों को और अपने आप को खुद के वश में कर सकते हैं, बशर्ते अगर हम ऐसा करना चाहें तो, और अगर इसका अभ्यास करें तो। जब श्री कृष्ण अर्जुन को कहते हैं कि हे अर्जुन, तुझे अपने मन को काबू में रखकर अभी केवल और केवल अपने युद्ध पर ध्यान देना चाहिए, तो अर्जुन क्रॉस क्वेश्चन करते हैं कि हे कृष्ण, आपने कह तो दिया कि ये मन हर बीमारी की और हर दुख की जड़ है, पर ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि इंसान अपने मन को पूरी तरह से अपने काबू में कर ले, तो फिर ऐसा कौन सा तरीका है जिससे मैं इस मन को काबू में कर सकूं? और भगवान कृष्ण जवाब में कहते हैं कि दुनिया में ऐसा कोई काम नहीं है जिसको इंसान नहीं कर सकता। सोचा था कभी चांद पे जाएंगे, चले गए। असंभव कुछ भी नहीं होता। प्रयास से हर काम को सफल बनाया जा सकता है। अगर कोई किसी पहाड़ को फतेह करना चाहता है ना, और अगर वो ऐसा एक बार में नहीं कर पाता तो उसको अपनी कोशिश जारी रखनी चाहिए। अगर आप फेल हो रहे हैं किसी काम को करने में और अगर आपको उसमें पास होना है तो आपको अपनी फेल होने की दर बढ़ानी पड़ेगी। किसी महान इंसान ने कहा है ये, मुझे अभी नाम याद नहीं आ रहा। आपको केवल इस बात से मतलब रखना है कि अगर मुझे इस पहाड़ पर चढ़ना है ना तो मुझे बस चढ़ना है। आपको इस बात से मतलब नहीं रखना कि आपको सौ बार प्रैक्टिस करनी पड़े, हजार बार चांस आपको लेना पड़े। आपको चढ़ना है मतलब चढ़ना है। और जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो ये मन का जो विचारों वाला पहाड़ है ना, उसको भी आप अपने घुटनों तले ला देंगे। श्री कृष्ण कहते हैं कि अभ्यास से सब संभव है, अब चाहे वो कोई काम हो या फिर मन को काबू में करना हो। सीख नंबर सत्रह, इस दुनिया में हर वो चीज जिसकी शुरुआत होती है उसका कभी ना कभी अंत जरूर होता है। और जब किसी भी चीज का अंत होता है तो ठीक वहीं पर एक नई शुरुआत भी होती है। और ये चक्र ऐसे ही कई अनंत सदियों तक चलता रहता है और ऐसे ही चलता आया है और आगे भी ऐसे ही चलता रहेगा। जब तक ये कायनात रहेगी तब तक ये चक्र ऐसे ही चलता रहेगा। चक्र होती ही ऐसी चीज है जो कभी खत्म नहीं होती। This is never ending loop. आज आप बहुत खुश हो, कल आप थोड़े ठीक रहोगे, उसके बाद थोड़ा दुख आपको मिलना शुरू हो जाएगा और तीन दिन के बाद में आप पूरी तरह से दुखी हो जाओगे। फिर कहीं से थोड़ी सी उम्मीद की किरण आएगी आपके पास में और आपको बेहतर महसूस होने लगेगा और आपको ये लगने लगेगा कि आपका अच्छा वक्त आ रहा है और आपको सुख मिल रहा है। एक समय आने पर आपका वो प्लेजर भी पीक पर होगा, लेकिन दोस्त वहां पर भी आप कुछ पल के लिए रुकेंगे। पहाड़ की चोटी पर जाने के बाद में वहां से केवल नीचे आने का ही रास्ता बचता है और आपके सुख कम होने लग जाएंगे। This is never ending loop. फिर आप नीचे आएंगे, फिर आप ऊपर चढ़ेंगे। हर वो चीज जिसकी शुरुआत जिसकी शुरुआत होती है उसका अंत होना निश्चित है, चाहे वो हमारा शरीर ही क्यों ना हो। और हर वो चीज जिसका अंत होता है उसकी कभी ना कभी शुरुआत जरूर होती है, चाहे उसको उम्मीद ही क्यों ना कहते हैं। जो दुख के लम्हे या जो सुख के लम्हे आप आज जी रहे हो ना, वो मैथमेटिक्स के कांस्टेंट नहीं है बल्कि वेरिएबल्स हैं। उनका कैरेक्टर है वेरी करना, बदलना, और वो अपना गुण नहीं छोड़ते। इसलिए सुख और दुख की फीलिंग वाले चक्कर में मत फंसना और हमेशा शांत रहने की कोशिश कीजिए, चाहे कितना ही सुख हो या कितना ही दुख हो। इस वीडियो की और भागवत गीता की अठारहवीं सीख है कि हमारे शरीर से बड़ी हमारी इंद्रियां होती है, हमारी इंद्रियों से बड़े हमारे विचार होते हैं, हमारे विचारों से बड़ी हमारी बुद्धिमानी होती है, और जो बुद्धिमानों से भी ऊपर हो, जो हमारी बुद्धि से भी ऊपर हो, उसको कहते हैं आत्मा। ये सीख थोड़ी स्पिरिचुअल लगती है, लेकिन मैं आपको इस तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा कि आपको ये समझ में आए और आपकी आज की लाइफ पर आप इसको अप्लाई कर सको। श्री कृष्ण भागवत गीता में कहते हैं कि हमारा शरीर तो सबसे नीचा है, जो केवल अपने शरीर के बारे में और उसके प्लेजर्स के बारे में सोचता है ना, उसका लेवल सबसे नीचे रहता है। उससे ऊपर उठकर कोई इंसान अपने विचारों में जीता है तो वहां से चांसेस होते हैं कि वो कुछ ऐसा भी सोचे जिससे उसकी जिंदगी पूरी तरह से बदल जाए, वो कुछ बड़ा काम कर जाए। और जो विचारों से भी ऊपर उठ करके इंटेलिजेंस वाले लेवल में आता है तो वो अपनी इंटेलिजेंस से अपने थॉट्स, अपनी डिजायर्स और अपनी बॉडी, इन तीनों को कंट्रोल में कर सकता है। और जो स्पिरिचुअल लेवल पे आ जाता है ना, जैसा कि श्री कृष्ण बोलते हैं कि कर्म तो कर लीजिए, लेकिन ये सोच करके मत कीजिए कि मैं कर रहा हूं, ये सोचिए कि भगवान कर रहे हैं। तो अगर आप ऐसा सोचोगे, इस लेवल पे अगर आप सोचोगे, तो आप इंटेलिजेंस के लेवल से भी ऊपर चले जाते हैं। सीख नंबर उन्नीस, खुश रहना या दुखी रहना आपकी खुद की मानसिक अवस्था है और इसका बाहरी दुनिया से कोई लेना देना नहीं है। बीइंग हैप्पी और being sad, these both are your choice. ये खुशी और दुख, जैसे मान लो कि ये दो कुएं हैं और अब आपकी मर्जी है कि आप कौन से कुएं में रहना चाहते हैं। अगर आप खुशी वाले कुएं में हो ना, तो कोई कितना ही वहां से आपको निकालने की कोशिश करे, आपको दुखी करने की कोशिश करे, पर यह आप पर निर्भर है कि आप उस खुशी वाले कुएं से बाहर निकलना चाहते हो या नहीं। Same thing also applies on sadness. अगर आप दुख वाले कुएं में नीची गर्दन करके मान के बैठे हो कि आपको तो दुखी ही रहना है, तो इस दुनिया का सबसे बड़ा मोटिवेटर भी आपको हैप्पीनेस नहीं दे सकता। खुश रहना या दुखी रहना दोनों आपकी चॉइसेस है। आप जैसा रहना चाहते हैं वो आपकी मर्जी है। सीख नंबर बीस, इस दुनिया में हमारा सबसे बड़ा शत्रु हमारा मन है। अगर हम उसको वश में नहीं रख पाते हैं तो एक बार जरा सोचिए कि हर इंसान मेहनत क्यों नहीं कर पाता, हर इंसान खुश क्यों नहीं रह पाता, हर इंसान सक्सेस हासिल क्यों नहीं कर पाता, क्योंकि हर कोई अपने मन को काबू में नहीं रख पाता। ये मन हमारा सबसे बड़ा शत्रु है, अगर ये हमारे काबू से बाहर निकल जाए तो। ये एक ऐसी चिड़िया है जिसको पकड़ने में अच्छे अच्छों के पसीने निकल जाते हैं। अगर हम चाहें तो हमारे मन को हम अपने सबसे बड़े मित्र में बदल सकते हैं। हम अपने मन को काबू में करके उन सब कामों को बेहतर ढंग से कर सकते हैं जिनको करने में हमें मजा नहीं आता, लेकिन जिनको करना हमारे लिए जरूरी होता है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ सेल्फ डिसिप्लिन। अगर हम सेल्फ डिसिप्लिन रहते हैं तो हमारे लिए इस दुनिया में कुछ भी पाना मुमकिन है। इस वीडियो की आखिरी और इक्कीसवीं सीख है कि लाइफ ना तो पास्ट में है और ना ही फ्यूचर में है। अगर लाइफ है ना तो वो केवल वर्तमान में है। हम पास्ट को याद तो कर सकते हैं और उसमें किए गए कर्मों के फल को भुगत तो सकते हैं। इवन आज की डेट में भी जो काम हम कर रहे हैं, कभी फल स्वरूप हमारे भविष्य में हमारे सामने वो खड़े होंगे। इसलिए हमारा उद्देश्य होना चाहिए कि हम आज अपने वर्तमान में अपने काम में मन लगाएं, क्योंकि जो भी काम आज हम करते हैं वो एक बीज की तरह होता है और ये जो कर्म का बीज है ना, वो पनपता जरूर है। अब डिपेंड करता है कि वो बीज कैसा है, उसी हिसाब से कभी कभी जल्दी और कभी कभी थोड़ा लेट उसका पेड़ जरूर बड़ा होता है, लेकिन बीज से पेड़ जरूर बनता है। नाम से कोई इंसान अच्छा या बुरा नहीं होता, बल्कि उसके काम से होता है। उसके कर्म ही उसको अच्छा और बुरा बनाते हैं। और क्योंकि इंसान की पहचान नाम से ज़्यादा उसके काम से होती है, इसलिए इंसान को हमेशा बड़े काम करना चाहिए। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपकी जिंदगी को बेहतर बनाने में इसकी थोड़ी बहुत भूमिका तो जरूर रहेगी। मेहनत करते रहिए और आगे बढ़ते रहिए और एक समय बाद देश में अपना ही नहीं बल्कि दुनिया में देश का नाम भी कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम। बहुत से लोग बोलते हैं कि मैं आदत से मजबूर हूँ, मैं रात को टाइम पे सोना चाहता हूँ पर रात को मोबाइल यूज करने की आदत से मजबूर हूँ। आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि जिस तरह से हम बुरी आदतों से मजबूर होते हैं ना, उसी तरह अगर अच्छी आदतें पाल ली तो आप अच्छी आदतों से भी मजबूर हो जाओगे। और यकीन मानिए कि अच्छी आदतें बहुत कुछ हासिल करवाएगी आपको। इस वीडियो में हम बात करेंगे उन पंद्रह सुपर हैबिट्स के बारे में जो आपको जीरो से हीरो बना सकती है, आपको सक्सेस दिला सकती है और आप जो भी लाइफ में अचीव करना चाहते हैं वो आपको बड़ी आसानी से हासिल करके दे सकती है। इस वीडियो को आपको एक नॉर्मल वीडियो की तरह सुनकर ही नहीं निकाल देना है, बल्कि इसमें बताई गई पंद्रह सुपर सक्सेसफुल हैबिट्स को कहीं पर नोट करके धीरे धीरे अपने जीवन में उतारना शुरू करना है, जो ना केवल आपको सफलता दिलाएगी बल्कि आपको एक ऐसा अच्छा इंसान भी बनाएगी जिसको देखकर लोग यही बोलेंगे कि मैं भी इस इंसान के जैसा बनना चाहता हूँ। तो पंद्रह सुपर सक्सेसफुल हैबिट्स की लिस्ट में पहली सुपर हैबिट है सुबह जल्दी उठने की आदत डालिए। अगर दुनिया की कोई नंबर वन हैबिट है जो हर एक सक्सेसफुल इंसान फॉलो करता है तो वो है सुबह के अलार्म की पहली घंटी को हरा के बिस्तर छोड़ के खड़े हो जाना। अगर आप अलार्म की पहली बेल पर बिस्तर छोड़कर खड़े हो जाते हैं और अपने बिस्तर को फोल्ड करके अपने दिन को शानदार बनाने के लिए काम करना शुरू कर देते हैं तो यकीन मानिए कि पूरे दिन में ऐसी कोई चुनौती नहीं होगी जिसको आप हरा ना सको। सुबह जल्दी उठना ये शो करता है कि आप में कितनी will power है, आपकी लाइफ में आपके ड्रीम्स को अचीव करना कितना ज्यादा जरूरी है। सुबह जल्दी उठने का मतलब है extra time, extra energy, extra effort, जो आपको जिंदगी में हमेशा कुछ एक्स्ट्रा ही दिलाएगा। अगर आप सुबह लेट उठने की आदत से मजबूर हैं तो डेली अपने अलार्म को पांच मिनट पहले लगाइए और कुछ ही दिन में आप आज की तुलना में सुबह जल्दी उठना शुरू कर देंगे। पंद्रह सुपर हैबिट्स की लिस्ट में दूसरी सुपर हैबिट है हमेशा अपने लक्ष्य के लिए कुछ नया सीखते रहें। ये एक बहुत तगड़ी आदत है जो हर एक उस महान इंसान में है जो अपने फील्ड का बादशाह है, चाहे वो क्रिकेट के सचिन तेंदुलकर हो, चाहे वो फिल्मों के अक्षय कुमार हो, चाहे कोई भी ऐसा नाम हो जो अभी अभी सक्सेसफुल हुआ है। हमेशा नया सीखें। इस जिंदगी में जितना भी सीखते हो कभी ना कभी वो काम जरूर आता है। सक्सेसफुल लोग अपने सपनों को पाने के लिए हर तरह के एक्सपेरिमेंट करते हैं। अपने सपनों के बारे में हर एक वो बात जानना चाहते हैं जो उस सपने को और आसान बना दे। भले ही आप एक लाइन का ज्ञान सीखो, लेकिन हमेशा कुछ नया जरूर सीखो। दुनिया में ज्ञान की कोई कमी नहीं है, लेकिन जिस फील्ड के बादशाह आप बनना चाहते हो उसके बारे में हमेशा नया सीखने के लिए उत्सुक रहें। हो सकता है आप कोई ऐसी चीज सीख जाएं जो आपको इतना हासिल करके दे दे जितना आपने सोचा भी नहीं हो, पर इसके लिए आपको हमेशा एक बच्चा बन के सीखना पड़ेगा। पंद्रह सुपर हैबिट्स की लिस्ट में तीसरी हैबिट है बोले कम और सुने ज्यादा। भगवान ने इंसान को दो कान दिए हैं और एक मुंह दिया है। सुने ज्यादा और बोले आधा। सुनने वाले कभी भी नुकसान में नहीं रहते। सुनने वालों को हमेशा कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा सीखने को मिलता है। कम बोलने का मतलब है एनर्जी का कम वेस्ट होना, लोगों के मुंह ज्यादा नहीं लगना, किसी के सामने हल्के नहीं पड़ना, किसी से बिना मतलब के उलझना नहीं। कम बोलने वाले और ज्यादा सुनने वाले लोग बहुत बहुत ज्यादा फायदे में रहते हैं। जब इंसान कम बोलता ना तो उसकी सोचने की शक्ति बहुत ज्यादा होती है। जब इंसान कम बोलता है तो वो खुद से ज्यादा जुड़ा रहता है। उसके अंदर के विचार इतने ताकतवर होते हैं जितने किसी भी मंजिल को खुद के घुटनों के तले लाने पे मजबूर कर सकते हैं। पंद्रह सुपर हैबिट्स की लिस्ट में चौथी सुपर हैबिट है असहमत होना और मना करना सीखिए।
हम कोई कठपुतली नहीं है जो हर बात पर जी भैया, जी सर, हाँ जी करते रहते हैं। मैं एक अलग इंसान हूँ, मेरे सपने अलग हैं तो मेरे सिद्धांत भी अलग होंगे, मेरी मंजिल अलग है तो मेरा रास्ता भी अलग होगा। अगर मुझे कोई चीज पसंद नहीं है तो मतलब नहीं है। जरूरी नहीं कि जो तरीका औरों के लिए काम करे वो मेरे लिए भी काम करे। मैं भी औरों का तरीका यूज करूंगा तो औरों के जैसा ही बन जाऊंगा। मैं इस आठ सौ करोड़ की दुनिया का सबसे अलग इंसान हूँ और मुझे असहमत होने का पूरा हक है हर उस बात के लिए, उस काम के लिए जो मेरे सपने के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। अगर आपका मन नहीं है दोस्तों के साथ घूमने जाने का तो मना करना सीखिए। अगर आपको डॉक्टर नहीं सोल्जर बनना है तो मना करना सीखिए कि मुझे डॉक्टर नहीं बनना, सोल्जर बनना है। जबरदस्ती ज्यादा दिन तक नहीं चलती और ना कुछ हासिल करके देती है। मना करना सीखिए, क्योंकि मना करने पर औरों की नजर में कुछ वक्त के लिए गलत बन सकते हो, लेकिन खुद की नजर में और आने वाले जमाने की नजर में कभी गलत नहीं बनोगे। पंद्रह सुपर हैबिट्स की लिस्ट में पांचवी सुपर हैबिट है बेहतरीन तरीके से रिस्क लेना सीखिए। इस दुनिया में सबसे बड़ा रिस्क है रिस्क नहीं लेना। अगर आप रिस्क नहीं ले रहे हैं तो आप एक बहुत बड़ा रिस्क ले रहे हैं अपनी जिंदगी को बर्बाद करने का, या वहीं पर हमेशा के लिए अटक जाने का रिस्क ले रहे हो जहां पर आज आप हो। मन से रिस्क लेने का डर निकाल दीजिए कि लोग क्या सोचेंगे, लोग मजाक उड़ाएंगे, आपका समय बर्बाद हो जाएगा, आपके पैसे वेस्ट हो जाएंगे। इंसान को पैदाइश से लेकर मौत तक केवल तीन चीजें चाहिए, रोटी, कपड़ा और मकान, जो कि पाना कोई मुश्किल बात नहीं है। इसके अलावा आपके पास में जो कुछ भी है वो आपके पास एक्स्ट्रा ही है। उसको अगर आप खो भी दो तो भी बूढ़े होकर मौत के दरवाजे तक तो पहुंच ही जाओगे। लेकिन हमारा मकसद सुरक्षित रहकर मौत के दरवाजे तक पहुंचना नहीं है, बल्कि एक असली योद्धा की तरह हर चुनौती को धूल चटाकर, हर तरह का रिस्क लेकर एक शानदार विजेता का ताज पहनकर बूढ़े होकर मौत के दरवाजे तक पहुंचना है। रिस्क लेना चाहिए, रिस्क लेना सीखिए। आप रिस्क लेने का कभी भी अफसोस नहीं करेंगे, लेकिन अगर रिस्क नहीं लिया तो अफसोस उस वक्त होगा जब आप एक बिस्तर पर लेटे होंगे और नाक में ऑक्सीजन का पाइप लगा होगा। जिंदगी बदल देने वाली पंद्रह सुपर हैबिट्स की लिस्ट में चौथी सुपर हैबिट है उस इंसान को समझने की कोशिश कीजिए जिसके साथ आप अगले साठ साल गुजारने वाले हो, और वो हो खुद आप। आप अपने आप को कितना टाइम देते हैं, आप अपने पास्ट के बारे में कितना सोचते हैं, अपने प्रेजेंट को मैनेज करने के बारे में कितना सोचते हैं और अपने फ्यूचर के बारे में कितना सोचते हैं। क्या आप दिन में केवल दस मिनट कहीं शांत अकेले बैठकर इस बारे में सोचते हैं कि आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, आप कहाँ से आए थे, अभी आप कहाँ पे हो और आगे आपको कहाँ पर जाना है? आपकी आज की सबसे बड़ी जरूरत और सबसे बड़ी चुनौती कौन सी है? आपको आपके खुद के अलावा कोई भी इंसान बेहतर ढंग से नहीं समझ सकता। इस बात को समझिए। अगर समझ भी सकता है आपको कोई इंसान, तो जो फीलिंग अभी आपके मन में चल रही है ना इस वक्त, उसको आपके अलावा और कोई भी महसूस नहीं कर सकता। It's only you, it's only your thought, it's only your attitude which is always with you. अपने आप को केवल दस मिनट दीजिए और दस मिनट में कोई भी दूसरा इंसान आपके पास ना हो, कोई स्मार्टफोन ना हो आपके पास में, कोई किताब आपके आसपास ना हो, कोई काम आपके पास ना हो, अगर हो तो केवल आप और आपके विचार। उस वक्त आप पूरे अकेले रहो और केवल केवल खुद से बातें कीजिए। खुद के हालचाल पूछिए कि how are you my dear me, तुझे क्या चाहिए, तू बोल तो सही, मैं हूं ना तेरा ख्याल रखने वाला। जिंदगी बदल देने वाली पंद्रह सुपर हैबिट्स की लिस्ट में सातवीं सुपर हैबिट है निर्णय लेना सीखिए और एक्शन लेने में देर मत कीजिए। ऐसे कितने काम हैं जो आपने आज तक पेंडिंग छोड़ रखे हैं, ऐसे कितने डिसीजंस हैं जो
आज आपके लिए लेना बहुत ज्यादा जरूरी है, लेकिन आप लेना नहीं चाहते, डिसीजन ही नहीं लेना चाहते कि आपको इस रिलेशनशिप में रहना है या नहीं, डिसीजन ही नहीं लेना चाहते कि आपको इस जॉब को छोड़ना है या नहीं, डिसीजन ही नहीं ले पाते कि आपको बायो लेनी है या मैथ्स लेनी है, आपको नर्सिंग करनी है या आपको इंजीनियरिंग करनी है, आपको पायलट बनना है या आई ए एस ऑफिसर बनना है। डिसीजन लेना सीखिए। डिसीजन नहीं लेने से कई गुना बेहतर है कि कोई एक डिसीजन लेकर उसको सही साबित करने की कोशिश की जाए। जब एक बार डिसीजन ले लिया ना आपने, तो उसके बाद एक्शंस पे आ जाना चाहिए। जितने भी सुपर सक्सेसफुल इंसान है ना, उनके डिसीजन लेने और एक्शन करने के बीच का जो टाइम गैप होता है ना, that is almost zero. अगर आपने रात को ग्यारह बजे कोई डिसीजन लिया है, आपने कोई प्लान बनाया है कि ये काम करेगा, तो ग्यारह बजकर एक सेकंड पर आपके एक्शंस उस डिसीजन को सपोर्ट करते हुए दिखने चाहिए। जिंदगी बदल देने वाली पंद्रह सुपर सक्सेसफुल हैबिट्स में आठवीं सुपर हैबिट है समय को काम में लेना सीखिए। समय एक ऐसा बैलेंस है जो हमेशा कम होता रहता है, इसके कम होने की दर समान है और ये एक कांस्टेंट है which is not proportional to anything. समय पर किसी चीज का समय पर किसी भी चीज का फर्क नहीं पड़ता। समय ही एक ऐसा पैरामीटर है जिसके आप साथ तो दौड़ सकते हो लेकिन उसके पीछे नहीं रह सकते और ना ही आगे निकल सकते हो। आज जो भी आपकी लाइफ में चल रहा है उसका आपको सामना करना ही पड़ेगा। समय के साथ चलना सीखिए और आज के समय में आपके लिए जो महत्वपूर्ण हो उस काम को करते हुए आपको चलना है। समय के बहाव में अगर एक बार पीछे छूट गए ना, तो फिर जितनी मर्जी रेस लगा लेना, वो पहले वाली बात तो कभी नहीं होगी यार। जो सो रहा है ना वो डेफिनेटली खो रहा है और जो जाग रहा है ना वो भाग रहा है। हम सब जब पैदा होते हैं तो हमारी लाइफ के टाइमर को ऊपर वाला स्टार्ट कर देता है और उस दिन से हमारी उल्टी गिनती ही चलती रहती है। मेरे दोस्त, समय बर्बाद मत कर। जिंदगी बदलने वाली पंद्रह सुपर सक्सेसफुल हैबिट्स की लिस्ट में नाइन्थ सुपर हैबिट है फालतू के लफड़े को लात मारना सीखिए। आज सुबह से कितने नोटिफिकेशन आए आपके मोबाइल में? अगर आपको नोटिफिकेशन को स्वाइप ही करना है ना, तो इससे अच्छा है कि ऐप नोटिफिकेशन को पूरी तरह से ब्लॉक कर दिया जाए, या अगर वो ऐप जरूरी नहीं है तो उसको हटाइए अपने मोबाइल से। अगर आपको किसी ग्रुप में मजा नहीं आ रहा तो हट जाइए ना उस ग्रुप से यार, चाहे वो आपके फ्रेंड्स का ग्रुप हो, चाहे व्हाट्सएप का ग्रुप हो, चाहे कहीं का भी ग्रुप हो। अगर आपको खुद का काम करने का मन कर रहा है और आपके पास में एक बेहतरीन आइडिया है तो छोड़िए अपने नौ से पांच के जॉब को और काम करना शुरू कीजिए अपने सपने पर। आप अगर अपनी लाइफ में अपने काम पर कंसंट्रेशन करना चाहते हैं तो डिस्ट्रैक्शंस को हटाना ही पड़ेगा। Life minus distraction is equal to concentration. जितने भी लफड़े आपने पाल रखे हैं ना उसको हटाइए, क्योंकि उनमें उलझे रहकर आपके सपने केवल सपने ही रह जाएंगे। जिंदगी बदल देने वाली पंद्रह सुपर सक्सेसफुल हैबिट्स की लिस्ट में दसवीं सुपर हैबिट है पैसा कमाइए, बचाइए और इन्वेस्ट कीजिए, लेकिन वेस्ट कभी मत कीजिए। आपके रूम में एक बार चारों तरफ नजर उठा के देखिए, ऐसे कितने सारे आइटम्स हैं जो आपने जोश में आकर खरीद तो लिए, लेकिन अब वो पड़े पड़े धूल खा रहे हैं। अलमारी खोल के देखिए, ऐसे कितने कपड़े हैं आपके जो आपने खरीदने के बाद केवल दो चार बार ही पहने हैं। जब आपको लगे कि मुझे ये चीज खरीदनी चाहिए तो आप अपने आप से कहें ये चीज तो मैं खरीदूंगा लेकिन दस दिन बाद खरीदूंगा। देखना आपके जो डिसीजन होंगे ना, जो फालतू चीज को खरीदने वाले डिसीजन थे, वो दस दिन बाद में बिल्कुल बदल जाएंगे। देखिए भाई, पैसा बचाइए, ये आपकी मेहनत की कमाई है। अगर आपकी मेहनत की नहीं है तो आपके घर वालों की मेहनत की कमाई होगी। जितना पैसा कमा रहे हो ना उसको इन्वेस्ट कीजिए और वहां से जो पैसा है उसको फिर से री इन्वेस्ट कीजिए और वहां से फिर जो प्रॉफिट निकल के आए उससे अपने खर्चे निकालिए। ये होता है एक मास्टरपीस फाइनेंशियल प्लान। कमाइए, बचाइए, इन्वेस्ट कीजिए और इन्वेस्ट के प्रॉफिट से अपना खर्चा निकालिए। आपके पास पैसे कभी कम नहीं होंगे, आपके पास पैसे हमेशा बढ़ेंगे। आज आपके पास चाहे कितना ही पैसा हो, लेकिन आप केवल एक दिन
बिना पैसे के निकाल के देखिए। और जब बिना पैसे के दिन निकालो तो ये भी याद रखना कि आपने जो कपड़े पहन रखे हैं ना वो भी पैसे से ही आते हैं, जो बिजली आ रही है ना वो भी पैसों की ही है, और जो खाना पीना आप खा रहे हो वो भी पैसों का ही है। जिंदगी बदल देने वाली पंद्रह सुपर सक्सेसफुल हैबिट्स में ग्यारहवां नंबर है अपनी लाइफ से नेगेटिव लोगों को निकालकर पॉजिटिव लोगों के बीच में रहना पसंद कीजिए। एक बड़े इंसान ने कहा है कि you are the average of your five friends. आप मुझे अपने दोस्तों से मिलवाइए, अपने पांच दोस्तों से मिलवाइए, उन लोगों से मिलवाइए जिनके साथ में आपका उठना बैठना है, और मैं बता दूंगा कि आप कैसे हो, आपका व्यवहार कैसा है, आप क्या सोचते हो। कंपनी का बहुत असर पड़ता है यार। अगर आपके चारों तरफ के लोगों को हर चीज में कमी दिखती है तो आपका वहां पर रहना पॉइंटलेस है। इससे अच्छा होगा कि आप अकेले रह जाओ, क्योंकि ये वो लोग हैं जिनको सर्दियों में गर्मी अच्छी लगती है और गर्मियों में बरसात, और बरसात में गर्मियां। ये नेगेटिव लोग कहीं भी खुश नहीं होते और ना ही किसी को खुश रहने देते हैं। हर किसी को खुश और आजाद रहने का हक है, हर किसी को पॉजिटिव रहने का हक है। आपको खुद के साथ भी नेगेटिव बातें करने से रोकना होगा, जैसे कि मेरी किस्मत ही ऐसी है या मेरे साथ तो ऐसा होना ही था। जितने भी सक्सेसफुल लोग हुए हैं ना, उन्होंने अपने अंदर एक पॉजिटिव इंसान को ही देखा है और नेगेटिव लोगों के कमेंट्स को हमेशा इग्नोर किया है। उलझिए मत मूर्खों से, क्योंकि उनको तो कोई फर्क पड़ने वाला है नहीं और आपको कुछ मिलने वाला है नहीं उलझने से। जिंदगी बदल देने वाली पंद्रह सुपर सक्सेसफुल हैबिट्स की लिस्ट में बारहवीं हैबिट है, अगर कुछ भी आइडिया आ रहा है आपके दिमाग में तो उसको नोट कीजिए। अगर आपके कुछ भी प्लान्स हैं तो उनको नोट करना सीखिए। एक डायरी बनाइए या स्मार्टफोन में एक ऐप डाउनलोड कीजिए और उसमें अपनी लाइफ के नोट्स को बनाना शुरू कीजिए। जी हाँ, आपने स्टूडेंट्स लाइफ में पढ़ाई के नोट्स बनाए होंगे, लेकिन जिंदगी के सफर में आपको जिंदगी के नोट्स बनाने पड़ते हैं। आप उन सब चीजों को लिखिए जो आप अपने पास अगले दो साल, पांच साल, दस साल या बीस साल में देखना चाहते हैं। आप अपने बुढ़ापे को कहाँ बिताना चाहते हैं, किस लेवल में बिताना चाहते हैं, उसके बारे में लिखिए। आज आप में अगर कुछ कमियां हैं और आप उनसे अगले छह महीने में जीतना चाहते हैं तो उनके बारे में भी लिखिए। जब मेरे मन में भी किसी वीडियो को बनाने का आइडिया आता है ना, तो मैं उसको तुरंत नोट कर लेता हूँ, क्योंकि अगर एक बार कोई आइडिया मिस हो गया तो समझो एक अवसर चला गया, एक सफलता का मौका चला गया, एक संभावना चली गई, दुनिया बदलने का एक मौका चला गया, खुद की लाइफ बदलने का एक मौका चला गया। जिंदगी बदलने वाली पंद्रह सुपर सक्सेसफुल हैबिट्स में तेरहवीं हैबिट है, स्वस्थ रहिए और स्वस्थ जीवन शैली अपनाइए। कम खाइए और ज्यादा पचाइए। डेली का एक घंटा पसीना बहाना ना केवल आपको स्वस्थ बनाएगा बल्कि आपको सुंदर भी बनाएगा। आप ज्यादा स्मार्ट दिखोगे, आप में ज्यादा कॉन्फिडेंस होगा, आपका शरीर स्वस्थ रहेगा और आप अपनी जिंदगी में और भी ज्यादा रफ्तार से भागोगे। पहला सुख होता है निरोगी काया, और जब हम बीमार होते हैं ना तो भाई हमें पता पड़ता है कि यार ये जो बीमारी है बड़ी गंदी चीज है। ऐसे कई स्टूडेंट्स होते हैं जो पूरी साल भर बहुत मेहनत करते हैं और एग्जाम टाइम में जरा सी लापरवाही की वजह से बीमार हो जाते हैं और वो उतना परफॉर्म नहीं कर पाते जितना वो कर सकते थे। अच्छा खाना खाइए, कैलोरीज बर्न कीजिए, मेडिटेशन कीजिए, योगा कीजिए और दारू सिगरेट छोड़िए यार। बहुत से लोग हैं जो ऐसा काम कर रहे हैं और अगर आपने छोड़ रखे हैं सब नशे तो कभी भी पकड़ने के बारे में मत सोचना, क्योंकि अगर आपको नशा चाहिए तो वो आप रखिए केवल अपनी मंजिल को पाने का, बाकी नशे तो सब फीके हैं इसके सामने। जिंदगी बदल देने वाली पंद्रह सुपर हैबिट्स की लिस्ट में चौदहवीं हैबिट है, हमेशा मुस्कुराते रहिए। रोने वाले इंसान से ना कोई भी दोस्ती नहीं करना चाहता, क्योंकि हर इंसान की जिंदगी में अपनी अपनी तकलीफें हैं। कोई अपनी लाइफ में फ्री पॉकेट में और ज्यादा दुख क्यों बढ़ाना चाहेगा भाई। सबके अपने अपने धोखे हैं और बुरी हवाओं के झोंके हैं, अपने अपने रोने हैं। हमेशा मुस्कुराते रहिए और मुस्कुराते रहोगे तो इस दुनिया को आप में एक उम्मीद की किरण दिखेगी। हो सकता है आपके नकली मुस्कुराने से कोई और भी अपनी तकलीफ भुला दे। मुस्कुराते रहने का मतलब ये नहीं कि हर टाइम चौबीस घंटे बत्ती से दिखा रहे हो। मुस्कुराने का मतलब ये भी है कि आप हर वक्त खुश रहें, सकारात्मक रहें। हमेशा ये सोचे कि आप बहुत खुश हैं, आप बहुत लकी हैं और आपके जीवन में कोई भी कमी नहीं है, और अगर कोई कमी है ना तो वो आप पूरी कर सकते हो। You are capable of doing that. इसके पहले कि मैं आपको पंद्रहवीं सुपर सक्सेसफुल हैबिट बताऊं, मैं चाहता हूं कि एक बार जल्दी से इन फोर्टीन सुपर सक्सेसफुल हैबिट्स को आपके लिए मैं रिवाइज कर दूं। हैबिट नंबर वन, सुबह जल्दी उठने की आदत डालिए। हैबिट नंबर टू, हमेशा अपने लक्ष्य के लिए कुछ नया सीखते रहें। हैबिट नंबर तीन, बोले कम और सुने ज्यादा। हैबिट नंबर फोर, असहमत होना और मना करना सीखिए। हैबिट नंबर फाइव, बेहतरीन तरीके से रिस्क लेना सीखिए।
हैबिट नंबर सिक्स, उस इंसान को समझने की कोशिश कीजिए जिसके साथ आपको साठ साल गुजारने हैं और वो हो आप खुद। हैबिट नंबर सेवन, निर्णय लेना सीखिए और एक्शन लेने में देर मत कीजिए। हैबिट नंबर एट, समय को काम में लेना सीखिए। हैबिट नंबर नाइन, फालतू के लफड़े को लात मारना सीखिए। हैबिट नंबर टेन, पैसा कमाइए, बचाइए और इन्वेस्ट कीजिए, लेकिन वेस्ट मत कीजिए। हैबिट नंबर इलेवन, अपनी लाइफ से नेगेटिव लोगों को निकालकर पॉजिटिव लोगों के बीच में रहना पसंद कीजिए। आदत नंबर ग्यारह, अगर कुछ भी आइडिया आ रहा है आपके दिमाग में तो उसको नोट कीजिए। अगर आपके कुछ भी प्लान्स है, कुछ भी आप में कमियां हैं जो आप सुधार आप में देखना चाहते हैं, उनको नोट कीजिए। आदत नंबर तेरह, स्वस्थ रहिए और स्वस्थ जीवन शैली अपनाइए। आदत नंबर चौदह, हमेशा मुस्कुराते रहिए। और अब बात करते हैं super successful habit number fifteen, जो हर एक इंडियन में होनी चाहिए और जो सब हैबिट से बहुत ऊपर है। हैबिट नंबर पंद्रह, एक जिम्मेदार भारतीय नागरिक बनिए। ऐसे बहुत सारे काम हैं जो आप करके दूसरों की मदद कर सकते हैं। दूसरों के दुखों को कम करने का प्रयत्न कीजिए, दूसरों का पेट भरना सीखिए और दूसरों के चेहरे पर मुस्कुराहट लाना सीखिए। एक सफल इंसान पूरी तरह से सफल तभी होता है जब वो अपने देश के लिए भी कुछ करे, अपने देश के प्रति अपनी जिम्मेदारी को समझे, एक जिम्मेदार नागरिक बने। और ऐसा आप कर सकते हो, जैसे कचरे को डस्टबिन में डालिए, बुजुर्ग लोगों को बस में सीट देना सीखिए। कुछ ऐसा कीजिए अपनी लाइफ में कि इस देश में आपका नहीं बल्कि दुनिया में देश का नाम भी हो जाए। जय हिंद, वंदे मातरम।